Hello friends, welcome back to our YouTube channel Commerce Education by CA और मैं हूं CA Ashish Gupta और आज के इस Lecture में हम स्टार्ट कर रहे हैं Class 11 का अकाउंट सब्जेक्ट में सबसे पहला टॉपिक जो कि है Introduction To Book keeping and Accountancy. तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आज के इस Lecture में हम स्टार्ट कर रहे हैं Class 11th Maharashtra State Board New Syllabus में अकाउंट सब्जेक्ट में सबसे पहला टॉपिक जो कि है Introduction To Book keeping and Accountancy. तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये आपका Class 11th Maharashtra State Board का New Syllabus का अकाउंट सब्जेक्ट का Textbook है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका Textbook है Book keeping and Accountancy. तो हम इसे शॉर्ट में ACCOUNTS भी बोलते हैं। तो ये आपका जो Textbook है Book keeping and Accountancy का, तो ये जिसमें हम लोग आज सबसे पहला टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो एक बार हम लोग जस्ट एक बार सिलेबस को गो थ्रू कर लेते हैं। सिलेबस एक बार हम लोग देख लेते हैं कि आपका सिलेबस क्या होता है Class 11th का। तो ये आप देख सकते हो आपका ये Class 11 का जो सिलेबस है, टोटल यहाँ पे आपको 10 टॉपिक्स दिए गए हैं। टोटल हम यहाँ पे 10 चैप्टर्स पढ़ेंगे आपके Class 11 अकाउंट सब्जेक्ट में। और फिलहाल बात करते हैं हम लोग आज के इस Lecture में। आज के इस Lecture में हमारा फोकस रहेगा हमारा फर्स्ट टॉपिक पे जो कि है Introduction To Book keeping and Accountancy. तो फर्स्ट टॉपिक में हम लोग आज फोकस करेंगे जिसमें हम लोग बुक कीपिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं, Introduction To Book keeping and Accountancy. तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक बार मैं आपको कंटेंट्स दिखा देता हूं इस फर्स्ट टॉपिक का जो कि है Introduction To Book keeping and Accountancy. तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इस फर्स्ट चैप्टर का कंटेंट्स है जहाँ पे हम लोग अलग-अलग चीज़ देखने वाले हैं। जैसे बुक कीपिंग का मतलब देखेंगे, बुक कीपिंग एंड Accountancy में क्या डिफरेंस होता है वो चीज़ देखेंगे, Accountancy का मतलब क्या होता है वो पढ़ेंगे हम लोग। फिर उसके बाद हम लोग Methods of Accounting सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे कि अकाउंटिंग सिस्टम के कितने मेथड्स होते हैं वो पढ़ेंगे। फिर उसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपका बेसिक अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजीज, जहाँ पे हम लोग ACCOUNTS के अलग-अलग टर्म्स के बारे में पढ़ेंगे। तो और, और भी छोटे-छोटे अलग-अलग कॉन्सेप्ट है जैसे आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, IFRS, ये अलग-अलग कॉन्सेप्ट है, वो सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे। तो फिलहाल के लिए हम लोग इस Textbook को थोड़ा साइड में रख देते हैं और आ जाते हैं हमारे नोट्स के ऊपर और हम लोग एकदम स्टार्टिंग से समझते हैं इस सब्जेक्ट को। तो देखिए, जैसा कि आप सभी लोगों ने अभी फिलहाल 10th का एग्जाम पास करके आप सभी लोग 11th में आए होंगे और 11th में आपने कौन सा स्ट्रीम चूज किया है? 11th में आपने स्ट्रीम चूज किया है Commerce। 11th में आपने कौन सा स्ट्रीम चूज किया है? Commerce। तो यहाँ पे हम लोग सबसे एकदम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारा मोटिव ये है कि आपको एकदम बेसिक से स्टार्ट करा के हर एक चीज़ें को कॉन्सेप्चुअली समझाना। तो सबसे पहला आपका क्वेश्चन होगा कि जैसे कि आप सभी स्टूडेंट्स लोग Class 11th में अभी आए होंगे और Class 11 में आप लोग ने कौन सा स्ट्रीम चूज किया है? Commerce। तो सबसे पहला जनरल क्वेश्चन होता है कि भाई Commerce का मतलब क्या होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि आप सभी लोग ने Commerce स्ट्रीम चूज किया है। तो कल उठ के अगर कोई पर्सन आपको पूछ ले कि भाई तूने Commerce स्ट्रीम चूज किया है, Commerce का मतलब क्या होता है, तो उस केस में आपको पता नहीं होगा कि भाई Commerce का मतलब क्या होता है। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे जो इवन ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं Commerce स्ट्रीम में, लेकिन उनको Commerce का मतलब अभी तक नहीं पता होता है कि भाई मैंने Commerce स्ट्रीम में पूरी पाँच साल निकाल दिए, लेकिन अभी भी मेरे को कॉमर्स का मतलब नहीं पता होता है। तो अभी हम लोग समझेंगे एकदम स्टार्टिंग से, बेसिक से कि हर एक चीज़ क्या होती है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कॉमर्स का मतलब क्या होता है। देखिए कॉमर्स का सबसे सिंपल मीनिंग होता है, कॉमर्स मतलब क्या होता है, it's just an activity of buying and selling. Commerce का मतलब क्या होता है, commerce is nothing but an activity of buying and selling of anything. तो अगर कॉमर्स का मैं आपको सिंपल लेमैन मतलब समझाऊं तो कॉमर्स का मतलब कोई चीज़ खरीदना और उसको बेचना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमर्स। एकदम आसान भाषा में कॉमर्स उसी को बोलते हैं। कॉमर्स मतलब क्या है, it's an activity of buying and selling of anything. Anything में कुछ भी हो सकता है, वो चाहे गुड्स हो सकता है या सर्विस, दोनों चीज़ हो सकती है। एनीथिंग में क्या हो गया, चाहे वो गुड्स भी हो सकता है या तो वो सर्विस भी हो सकता है, दोनों चीज़ हो सकती है। तो कॉमर्स का मतलब सिंपल आपको समझना है, कोई भी चीज़ अगर आप खरीदते हो उसे बेचते हो, उसी को हम लोग जनरली डिफाइन करते हैं कॉमर्स। अगर मैं इसको और आसान भाषा में अगर एक वर्ड में डिफाइन करूं तो ये जो activity of buying and selling, अगर मुझे इसे एक वर्ड में डिफाइन करना है तो मैं इसे बोल सकता हूं बिजनेस। इसको मैं क्या बोलूंगा, बिजनेस। क्योंकि बिजनेस का मतलब क्या होता है, देखिए बिजनेस का आसान भाषा में मतलब होता है कोई चीज़ आप खरीद रहे हो और उसी को बेच रहे हो, तो उसी को क्या बोलते हैं जनरली हम लोग, उसी को तो बिजनेस बोलते हैं ना। तो एनीथिंग जो हम लोग यहाँ पे हमने देखा activity of buying and selling, उसको अगर मैं एक वर्ड में डिफाइन करूँ तो उसको मैं बोल सकता हूँ बिजनेस। तो अगर मैं इन शॉर्ट बोलूँ तो कॉमर्स में हम लोग क्या चीज़ें पढ़ रहे हैं, कॉमर्स में हम लोग कुछ नहीं पढ़ रहे बल्कि बिजनेसेस के बारे में पढ़ रहे हैं, बिजनेस के बारे में अलग अलग चीज़ें पढ़ रहे हैं। तो कॉमर्स को अगर मैं एक लाइन में बोलूँ तो commerce is nothing but a study of business. Commerce को मैं अगर बोलूँ तो it's nothing but study of business, जहां पे हम लोग बिजनेसेस के बारे में पढ़ रहे हैं, बिजनेस के अलग अलग मॉडल्स के बारे में पढ़ रहे हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, जैसे आप बिजनेसेस के बारे में कैसे पढ़ेंगे, उसके लिए हम लोग ने हर एक अलग अलग सब्जेक्ट्स कैटेगराइज कर दिया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए आपका अलग अलग सब्जेक्ट्स है, ओसी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, एसपी हो गया, और लास्ट में जो आपका हमारा मेन सब्जेक्ट है जो कि है अकाउंट्स। तो यहाँ पे अगर हमको बिजनेस को पढ़ना है तो हमने अलग अलग जैसे कि आपके सब्जेक्ट्स है ओसी, इको, एसपी, अकाउंट्स, ये सारे अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं। तो जनरली हम लोग इसमें क्या क्या पढ़ते हैं, जैसे बात करें हम लोग ओसी की, तो ओसी में जनरली आप लोग क्या पढ़ते हो, ओसी में बेसिकली आप लोग मैनेजमेंट के बारे में सब पढ़ते हो। ओसी में बेसिकली आप लोग क्या पढ़ते हो, मैनेजमेंट के बारे में पढ़ते हो कि कैसे हम लोग अपने बिजनेस को मैनेज करते हैं, कैसे हम लोग बिजनेस में डिसीजंस लेते हैं, हम लोग प्लानिंग करते हैं, ऑर्गेनाइजिंग करते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग कहाँ पढ़ते हैं, ओसी में पढ़ते हैं। जो आपका ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स का जो सब्जेक्ट है ओसी, जिसको हम लोग शॉर्ट में ओसीएम भी बोलते हैं, तो उसमें आप लोग पढ़ते हो। फिर उसका नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट आपका जो सब्जेक्ट आता है Class 11th में वो है S economics, sorry economics. Economics जैसे इकोनॉमिक्स में बेसिकली आप लोग क्या पढ़ते हो, मोटा मोटी अगर मैं बोलूँ अगर आपको इकोनॉमिक्स में आप लोग क्या पढ़ते हो, बेसिकली इकोनॉमिक्स आपका फोकस करता है डिमांड एंड सप्लाई पे, माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स, जैसे आपके अलग अलग वहाँ पे आप लोग टर्म्स पढ़ते हो। तो इकोनॉमिक्स आपका फोकस क्या करता है, डिमांड एंड सप्लाई जैसे कॉन्सेप्ट्स के ऊपर पूरा आपको फोकस करता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आपका जो सब्जेक्ट है एसपी, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस।
एसपी में क्या पढ़ते हो? बेसिकली आप लोग एसपी में सारे कॉर्पोरेट्स के बारे में पढ़ते हो, बड़े बड़े एमएनसीज में कैसे हम लोग प्रोसेस होते हैं, कैसे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होती है, क्या प्रोसेस होता है पब्लिक लिमिटेड कंपनी, वो सारी चीज़ें जो भी आपके कॉर्पोरेट्स के सारे आपका जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, वो सारी चीज़ें आप लोग एसपी में पढ़ते हो। कैसे बड़ी बड़ी एमएनसीज फंडामेंटली ऑपरेट करती है, वो सारी चीज़ें हम लोग एसपी में पढ़ते हैं, जो कि आपका सेक्रेटल प्रैक्टिस। फिर लास्ट में बात करते हैं हमारा लास्ट जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है हमारा, जिसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो कि है ACCOUNTS, जिसे हम लोग शॉर्ट में BK या तो बुक कीपिंग भी बोलते हैं। तो बेसिकली हम ACCOUNTS में क्या चीज़ें पढ़ते हैं, देखिए ACCOUNTS बेसिकली जैसा नाम में ही लिखा ACCOUNTS, ACCOUNTS में बेसिकली हम लोग क्या चीज़ें पढ़ते हैं, ACCOUNTS में हम लोग सारे Business का जो भी लेन देन है उसे हम लोग कैसे रिकॉर्ड करेंगे, उसे कैसे उसको बुक्स ऑफ ACCOUNTS मेंटेन करेंगे, बुक्स ऑफ ACCOUNTS में हम लोग कैसे trading account, profit and loss, balance sheet, वो सारी चीज़ें हम लोग कहाँ पढ़ते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग ACCOUNTS में पढ़ते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊँ ACCOUNTS में बेसिकली क्या आप पढ़ते हो, तो ACCOUNTS में आप जो भी आपके Business के डे टू डे Transaction है उसको आप लोग कैसे रिकॉर्ड करोगे, वो सारे चीज़ें आप लोग कहाँ पढ़ते हो, ACCOUNTS में, जो कि आपका BK का सब्जेक्ट है उसमें आप सभी चीज़ें पढ़ते हो। तो ये मैंने जनरली एक आपको ओवरव्यू दे दिया कि बेसिकली आपका कॉमर्स स्ट्रीम में होता क्या है। देखिए commerce stream is nothing but it's an study of business, जहाँ पे हम लोग बिजनेसेस के बारे में अच्छे से समझते हैं। और बात करें हमारे अकाउंट सब्जेक्ट पे, ACCOUNTS में हम लोग बेसिकली हम लोग समझते हैं कि कैसे हमारे Business के जो भी डे टू डे के लेन देन है, डे टू डे के Transaction है, उसे हम लोग कैसे हम लोग रिकॉर्ड्स करेंगे, कैसे उसकी अकाउंटिंग करेंगे, वो सारी चीज़ें हम लोग हम इस अकाउंट सब्जेक्ट में पढ़ते हैं। और ये जो हमारा अकाउंट सब्जेक्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके Class 11 का, या तो आप बोल सकते हो अकाउंट सब्जेक्ट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके कॉमर्स स्ट्रीम में, क्योंकि अगर आपको अकाउंट सब्जेक्ट नहीं आता अच्छे से, अगर आपको ACCOUNTS के कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है, तो आपको पूरा कॉमर्स स्ट्रीम बोरिंग लगेगा, आपको कॉमर्स स्ट्रीम में मज़ा नहीं आएगा। एक चीज़ है ध्यान देना कि आपको अकाउंट सब्जेक्ट बहुत ही अच्छे से करना पड़ेगा। या तो अगर मैं आपको बोलूँ तो accounts is the basically heart of commerce. अगर आपको कॉमर्स स्ट्रीम में सर्वाइव करना है, आपको ACCOUNTS अच्छे से आना चाहिए और आपको ACCOUNTS के सभी कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। और मैं आपको गारंटी देता हूँ कि मैं आपको सभी चीज़ें कंसेप्चुअली पढ़ाऊंगा, हर एक चीज़ें आपको डिटेल वे में विद प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग बताऊंगा। तो ये एक जस्ट एक ओवरव्यू था, इंट्रोडक्शन था, क्योंकि बेसिकली हमारा फर्स्ट Lecture था तो मैंने आपको एक जस्ट इंट्रोडक्शन दे दिया कि हमारे कॉमर्स स्ट्रीम में बेसिकली होता क्या है। तो ये एक हमने ओवरव्यू ले लिया। फिर हम लोग आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो कि हमारा इंट्रोडक्शन है, पहला टॉपिक है। पहला टॉपिक है जो कि हमारा introduction to book keeping and accountancy. पहला टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं introduction to book keeping and accountancy. तो देखिए जनरली क्या होता है, कोई भी सब्जेक्ट में सबसे पहला टॉपिक आपका इंट्रोडक्शन होता है, जिसमें हम लोग उस सब्जेक्ट के बारे में पढ़ते हैं। तो उसी तरीके से हमारा जो पहला चैप्टर है ACCOUNTS में, जो BK में हमारा पहला चैप्टर है, वो है introduction to book keeping and accountancy, जिसमें हम लोग बेसिकली बुक कीपिंग का मतलब समझेंगे, accountancy का मतलब समझेंगे, ACCOUNTS में अलग अलग जो टर्मिनोलॉजीज है वो सारी चीज़ें हम लोग कवर करने वाले हैं।
तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारा फर्स्ट चैप्टर जो कि है introduction to book keeping and accountancy. तो चैप्टर शुरुआत करने के पहले मैं आपको एक कंडीशन बता देता हूँ जो आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए। जब भी आप बीके पढ़ो, जब भी आप ACCOUNTS पढ़ो, तो आपको एक चीज़ें हमेशा ध्यान देनी है। तो स-, एक कंडीशन है मेरा कि जब भी कभी भी आप ACCOUNTS पढ़ो तो आपको एक चीज़ें हमेशा ध्यान में रखनी है। पहला चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि आपको अज्यूम करना है कि आप एक बिजनेसमैन हैं। आप क्या है, आप एक बिजनेसमैन हैं और आप, आप अपना बिजनेस चला रहे हैं। तो सबसे पहला चीज़ आपको ध्यान देना है कि जब कभी भी आप अकाउंट सब्जेक्ट पढ़ो तो आपको एज अ बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। आपको सोचना है कि मैं एक बिजनेसमैन हूँ और आपको बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, क्योंकि इससे क्या होगा, इससे आपको सभी चीज़ें समझने में बहुत ही आसानी होगी, क्योंकि आपको सभी चीज़ें फटाफट आपको अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। तो आपको पहला कंडीशन आपको एक चीज़ें दिमाग में बैठा लेनी है कि जब कभी भी आप अकाउंट सब्जेक्ट पढ़ो तो आपको सोचना है कि मैं एक बिजनेसमैन हूँ। क्योंकि जैसे कि हमने प्रीवियसली भी डिस्कस किया, जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया, कॉमर्स में क्या है, commerce is nothing but a study of business. तो जब कभी भी आप बिजनेस के बारे में पढ़ रहे हो तो आपको बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना होगा। तो उसी तरीके से हमारा पहला कंडीशन है कि आपको जब कभी भी आप ACCOUNTS पढ़ो आपको बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। तो सबसे पहला कंडीशन आपको ध्यान देना है। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट चीज़ हम लोग समझते हैं बुक कीपिंग का मतलब क्या होता है। सब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा बुक कीपिंग। तो अभी हम लोग समझते हैं कि बेसिकली जो हमारा सब्जेक्ट है बुक कीपिंग, इसका मतलब क्या होता है, बुक कीपिंग का मतलब क्या होता है। तो देखिए ये जो वर्ड है बुक कीपिंग, ये बेसिकली दो वर्ड को मिला के बना है, बुक और कीपिंग। तो अगर इसे मैं अगर समझूं, एक एक वर्ड को मैं अगर समझूं, तो बुक का मतलब क्या होता है, बुक का मतलब होता है, बुक का एक मतलब होता है रिकॉर्ड्स, और कीपिंग का मतलब होता है टू मेंटेन। तो यहाँ पे हमने समझा जो बुक कीपिंग है वो बेसिकली दो वर्ड को मिला के बना है, पहला है बुक और दूसरा है कीपिंग, जिसमें बुक का मतलब होता है रिकॉर्ड्स और कीपिंग का मतलब होता है टू मेंटेन। इसका मतलब मैं अगर बोलूँ तो बेसिकली बुक कीपिंग का मतलब होता है to maintain records, to maintain records. अब लेकिन किस चीज़ का रिकॉर्ड्स, बुक कीपिंग का अगर मैं मतलब बोलूँ, it's basically to maintain records. फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट कि किस चीज़ का रिकॉर्ड्स, किस चीज़ का रिकॉर्ड्स हम मेंटेन करेंगे। रिकॉर्ड्स मेंटेन करेंगे हम बिजनेस के ट्रांजैक्शन का, क्योंकि हम बिजनेस के बारे में पढ़ रहे हैं तो बिजनेस के जो भी ट्रांजैक्शन है उसको हम लोग जब रिकॉर्ड्स करते हैं तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बुक कीपिंग। तो अगर मैं आपको एकदम आसान भाषा में बोलूँ तो book keeping is nothing but it's an process where we record the day to day transaction of the business in books of accounts in a systematic manner. तो बुक कीपिंग का अगर मैं डेफिनेशन बोलूँ तो बुक कीपिंग क्या होता है, book keeping is nothing but, book keeping means recording of day to day business transaction, day to day business transaction In books of ACCOUNTS. कहाँ पे हम लोग रिकॉर्ड करते हैं? तो बुक जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं हम लोग उसे एक बुक में रिकॉर्ड करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं books of ACCOUNTS, in books of ACCOUNTS. और कैसे रिकॉर्ड करते हैं? इन अ सिस्टमैटिक मैनर, मतलब एक सिस्टमैटिक वे में हम लोग उसे रिकॉर्ड करते हैं, सिस्टमैटिक मैनर। तो बुक कीपिंग का यहाँ पे हमने मतलब समझ लिया, डेफिनेशन भी देख लिया। Book keeping means recording of day to day business transaction in books of ACCOUNTS in a systematic manner. मतलब हम जो भी बिजनेस के जो भी, अ, रोज के जो लेन देन है उसे हम लोग क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। कहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं? बुक्स ऑफ ACCOUNTS में रिकॉर्ड करते हैं। और कैसे रिकॉर्ड करते हैं? इन अ सिस्टमैटिक मैनर, मतलब, अ, उसे प्रॉपरली एक सिस्टमैटिक मैनर में रिकॉर्ड करते हैं, जैसे date wise, account wise, ledger wise, वो सारी चीज़ों को हम लोग बोलते हैं सिस्टमैटिक मैनर। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बुक कीपिंग। तो यहाँ पे हमने, अ, ओवरऑल बुक कीपिंग का मतलब समझ लिया। बुक कीपिंग सिंपल आपको याद रखना है, book keeping is nothing but, uh, recording of business transaction. फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट समझते हैं ACCOUNTANCY का मतलब क्या होता है। ACCOUNTANCY का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे हमने बुक कीपिंग का तो मतलब समझ लिया, अभी हम लोग नेक्स्ट समझ लेते हैं ACCOUNTANCY का मतलब। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं ACCOUNTANCY का मतलब क्या होता है। तो जैसा हमने बोला कि बुक कीपिंग क्या होता है, बेसिकली जहाँ पे आप लोग बिजनेस के ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। वेरएस ACCOUNTANCY एक बहुत ही बड़ा कॉन्सेप्ट है जिसमें आपका बुक कीपिंग भी इंक्लूड होता है। बेसिकली अगर मैं बोलूँ तो बुक कीपिंग में हम लोग क्या करते हैं, बीके में हम लोग क्या करते हैं, BK is related to recording of business transaction, recording of business transaction. Whereas ACCOUNTANCY, ACCOUNTANCY ये जो, ये, ये जो टर्म है ये एक बहुत ही बड़ा कॉन्सेप्ट है जिसमें आपका बुक कीपिंग भी इंक्लूड है, जिसमें आपके ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने से लेके उसको क्लासीफाई करना, एनालाइज करना और आपके जो भी फा-, बुक्स ऑफ ACCOUNTS को फाइनलाइज करना, वो सारी चीज़ें, trading account, profit and loss, balance sheet, वो सारी चीज़ें कहाँ पे आ जाती है, आपके ACCOUNTANCY में आ जाती है। तो या तो मैं बोल सकता हूँ ACCOUNTANCY includes, ACCOUNTANCY includes recording of transaction, classifying, classifying, summarizing, summarizing, analyzing and finalizing the books of ACCOUNTS, books of ACCOUNTS. तो यहाँ पे हमने दोनों चीज़ें समझी, बुक कीपिंग का मतलब और ACCOUNTANCY। और जनरली इन दोनों में फ़र्क क्या होता है, बुक कीपिंग एक जस्ट छोटा सा प्रोसेस है जहाँ पे ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं, वेरएस ACCOUNTANCY एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जिसमें आपका, अ, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने से लेके पूरा आपका बुक्स फाइनलाइज करना तब तक का पूरा सारा प्रोसेस कवर होता है। तो ये हमने दोनों चीज़ देख ली। तो अभी हम आ जाते हैं, हम लोग एक बार मीनिंग देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसा मैंने आपको, अ, मीनिंग लिखवाया था कि बुक कीपिंग का मतलब क्या होता है। Book keeping means recording of day to day business transaction in books of ACCOUNTS in a systematic manner. जैसा मैंने आपको लिखवाया था कि जहाँ पे हम लोग डे टू डे ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं बुक कीपिंग।
फिर नेक्स्ट हमने देख लिया था कि what is the difference between book keeping and accountancy. Book keeping and accountancy में क्या फ़र्क होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो book keeping refers recording daily transaction, whereas accountancy includes recording, classifying, summarising, analysing and finalisation of books of accounts. तो जनरली ये डिफरेंस होते हैं बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी में। तो यहाँ पे हमने दो, दो कॉन्सेप्ट्स कवर कर लिए, बुक कीपिंग का मतलब और difference between book keeping and accountancy का। फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बुक कीपिंग। तो यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि भाई हम लोग बुक कीपिंग क्यों पढ़ते हैं, बुक कीपिंग पढ़ने का पीछे का पर्पस क्या है, what is the purpose behind book keeping. तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके पर्पस समझते हैं। सबसे पहला यहाँ पे दिया है keep complete records of the business transaction. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था बुक कीपिंग में क्या करते हैं हम लोग, बिजनेस के डे टू डे ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। तो सबसे पहला ही ऑब्जेक्टिव है to maintain complete records of the business, कि जब मैं सब चीज़ें को रिकॉर्ड करूंगा बिजनेस के ट्रांजैक्शन को, तो मेरे पास सारे रिकॉर्ड्स मेंटेन होंगे पूरे बिजनेस के, जो भी ट्रांजैक्शन जो भी लेन देन किए वो सारे मेंटेन होंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव होता है कि transactions are recorded in a systematic manner, मतलब कि जो भी हम लोग ट्रांजैक्शन जो भी बिजनेस में लेन देन कर रहे हैं उसे हम लोग क्या करते हैं, सिस्टमैटिक मैनर में रिकॉर्ड करते हैं। मतलब प्रॉपरली ट्रांजैक्शन को डेट वाइज, उसको अकाउंट वाइज, सभी चीज़ों को हम लोग सिस्टमैटिक मैनर में रिकॉर्ड करते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है आपका रिकॉर्ड्स ऑफ मॉनेटरी ट्रांजैक्शन। तो मॉनेटरी ट्रांजैक्शन मतलब क्या होता है, देखिए मॉनेटरी ट्रांजैक्शन मतलब क्या होता है, जो भी पैसे से रिलेटेड जो भी लेन देन होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मॉनेटरी ट्रांजैक्शन। तो बुक कीपिंग में हम लोग क्या करते हैं, वही सारे जो भी बिजनेस में जो भी मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस हुए उसको हम लोग क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। इसके लिए हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव बन जाता है रिकॉर्ड्स ऑफ मॉनेटरी ट्रांजैक्शन। जितने भी पैसे से रिलेटेड जो भी लेन देन हुए वो सभी चीज़ें का रिकॉर्ड्स हमारे पास अवेलेबल होता है by the end of the day. तो इसीलिए हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव हो जाता है रिकॉर्ड्स ऑफ मॉनेटरी ट्रांजैक्शन। फिर नेक्स्ट आपका ऑब्जेक्टिव है acts as an evidence. Book keeping की मदद से हमको क्या होता है, हम सारे ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स, इनवॉइसेस, बिल्स, सारे सारे सपोर्टिंग सभी चीज़ों को मेंटेन करते हैं। तो वो क्या हो जाता है हमारे लिए एक एज अ बिजनेस प्रूफ हो जाता है, क्योंकि एविडेंस का मतलब क्या होता है, एविडेंस मतलब प्रूफ हो जाता है। क्योंकि कल उठ के मुझे देखना है कि कौन से ट्रांजैक्शन मैंने पास्ट में किए, वो सारी चीज़ें मेरे को कैसे पता चलेगी, जब मैंने properly books of accounts maintain किया होगा तभी मुझे पता चलेगा। इसके लिए हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव हो जाता है कि एक्ट्स एज एन एविडेंस। फिर उसके बाद यहाँ पे आपका नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है असर्टन प्रॉफिट और loss at the end of the year. तो देखिए कोई भी बिजनेस को अगर हमको जानना है कि साल के एंड में प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, तो हमको क्या करना होगा, उस बिजनेस के जो भी साल भर में जो भी लेन देन हुए वो सारी चीज़ों को रिकॉर्ड मेंटेन करना होगा, ताकि हमको साल के एंड में पता चले कि भाई मेरे जो बिजनेस में जो भी साल में किया मुझे लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है। तो वो हमें कैसे पता चलता है, बुक कीपिंग की मदद से पता चलता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आपका ऑब्जेक्टिव है financial position at the end of the year. Financial position मतलब क्या होगा, फाइनेंशियल पोजीशन मतलब कि मेरे पास साल के एंड में कितने Assets है, कितने लाइबिलिटीज़ है। फिर उसके बाद मुझे पता चलेगा कि मुझे साल के एंड में मुझे किससे कितना पैसा लेना है, किसको कितना पैसा देना है, मेरे पास बैंक में कितना बैलेंस है, कैश में कितना बैलेंस पड़ा है, वो सारी चीज़ें हमको कैसे पता चलती है, वो सारी चीज़ें पता चलती है जब हम लोग properly books of accounts maintain करते हैं। तो वो हमारा नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव हो गया। फिर लास्ट आपका ऑब्जेक्टिव हो जाता है Helps to know business progress, growth and profitability. देखिए यहाँ पे हमको हमारे बिजनेस का प्रोग्रेस कैसे पता चलेगा, जब हम सारे ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड प्रॉपरली मेंटेन करेंगे, ताकि मुझे साल के एंड में पता चले कि भाई मैंने जो साल भर में बिजनेस किया उससे मुझे प्रॉफिट हुआ है, लॉस हुआ है, मेरा बिजनेस का ग्रोथ कितना है, वो सारी चीज़ें पता चलेगी जब मैं सारे ट्रांजैक्शंस को प्रॉपरली रिकॉर्ड करूंगा। तो यहाँ पे हमने, अ, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बुक कीपिंग देख लिया कि बेसिकली हमारा, अ, बुक कीपिंग पढ़ने के पीछे का पर्पस क्या है, वो हमने चीज़ें समझ ली। फिर उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट आ जाते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि है बेसिक Accounting Terms के, जो कि आपका बेसिक अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजीज है, जो आपके ACCOUNTS में बेसिक अलग-अलग टर्म्स हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग एक-एक करके समझेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल, अ, अ, 20 अलग-अलग, अ, टर्म्स डिफाइन किए गए, वो हर एक चीज़ों को हम लोग समझेंगे एक-एक करके डिटेल में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला आपका जो यहाँ पे टर्म डिफाइंड है जो कि है बिजनेस। सबसे पहला टर्म है आपका, समझना है आपको बिजनेस। बिजनेस का मतलब क्या होता है, यहाँ पे आपको हर एक चीज़ें एकदम ध्यान से समझना है। हम, मैं आपको हर एक चीज़ें एकदम डिटेल में समझाऊंगा। देखिए बिजनेस का मतलब क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी, अ, थोड़ी देर पहले ही बता दिया कि बिजनेस का मतलब क्या होता है। Business is nothing but buying and selling of any product. आप कोई चीज़ खरीदते हो और उसको बेचते हो तो वही एक बेसिकली बिजनेस है। तो बिजनेस मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था। तो बिजनेस क्या है, business is an economic activity that involves exchange, purchase, sale और production of goods and services with a motive to earn profit. देखिए, क्योंकि जाहिर सी बात है जब हम बिजनेस करते हैं तो हमारे बिजनेस के पीछे का मोटिव क्या होता है। हर बिजनेस के पीछे का एक कॉमन मोटिव होता है कि टू अर्न प्रॉफिट्स। देखिए बिजनेस के पीछे सबसे पहला मकसद होता है कि भाई जो भी मैं बिजनेस करूँ उसमें मुझको प्रॉफिट हो, क्योंकि मैं जब कोई चीज़ खरीदूंगा बेचूंगा उसमें मेरे को प्रॉफिट नहीं होगा तो मतलब क्या है मुझे बिजनेस करके। तो बिजनेस का सबसे मेन मोटिव होता है प्रॉफिट्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बिजनेस का मतलब समझ लिया। सिंपल आपको समझना है, business is nothing but buying and selling of any product. आप कोई चीज़ खरीदते हो उसको बेचते हो उसी को हम लोग बोलते हैं बिजनेस। फिर नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है आपका जो कि है प्रोप्राइटर। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है प्रोप्राइटर। अभी यहाँ पे प्रोप्राइटर का मतलब समझते हैं हम लोग क्या होता है। देखिए हमने बिजनेस का मतलब समझ लिया, तो अभी प्रोप्राइटर का मतलब क्या होता है। देखिए प्रोप्राइटर उस पर्सन को बोलते हैं जो बेसिकली बिजनेस चला रहा है, या तो आप बोल सकते हो जो उस बिजनेस का मालिक है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोप्राइटर। प्रोप्राइटर कौन होता है? Proprietor is a person who is owner और फाउंडर ऑफ द बिजनेस। जो उस बिजनेस को स्टार्ट करता है, जो उस बिजनेस का फाउंडर होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोप्राइटर। तो प्रोप्राइटर कौन है? इज अ फाउंडर और owner of the business, owner और फाउंडर ऑफ द बिजनेस, जो उस बिजनेस का मालिक है। मैं आप, अगर आपको एकदम इजी लैंग्वेज में बोलूँ तो जो बिजनेस का मालिक है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोप्राइटर। प्रोप्राइटर मतलब ओनर ऑफ द बिजनेस। तो ये हमने दो चीज़ें यहाँ पे समझी। पहला बिजनेस का मतलब हमने समझा, दूसरा हमने समझा कि प्रोप्राइटर का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें समझ ली।
फिर उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है आपका जिसका मतलब है Transaction. तो अभी हम लोग समझते हैं कि Transaction का मतलब क्या होता है। Transaction का मतलब क्या होता है। देखिए अगर मैं एकदम इजी लैंग्वेज में बोलूँ तो Transaction का मतलब क्या होता है, Transaction मतलब क्या होता है, लेन देन करना। जब कभी भी कोई दो पर्सन के बीच में कुछ लेन देन होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं Transaction. तो transaction is nothing but exchange of goods and services between two parties for money और मनीज वर्थ। तो Transaction का मतलब क्या होता है, जब कभी भी कोई गुड्स या तो सर्विस जब एक्सचेंज होती है फॉर मनी तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Transaction. जैसे मान लीजिए आप कोई आज कोई स्टोर पे जाते हो और आपने कोई चीज़ खरीदा, तो और सामने आपने क्या किया, जो आपने जो चीज़ खरीदा उसके सामने में बदले में आपने पैसा दिया, तो ये क्या हो गया, ये एक Transaction हो गया। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, transaction. Transaction is nothing but exchange of goods and services between two person. यहाँ पे दो पर्सन के बीच में जो भी हो रहा है, और फॉर मनी किसके लिए हो रहा है, मनी के लिए हो रहा है, और money is worth. Money is worth मतलब क्या हो गया कि या तो पैसा इन्वॉल्व है या तो पैसे के जगह दूसरा कुछ भी इन्वॉल्व हो सकता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई दुकान पे गए, आप कोई चीज़ खरीदा, तो वहाँ पे आपने सबसे पहला चीज़ है कि आप सामने वाले दुकानदार को पैसा दोगे। दूसरा चीज़ है सपोज आपके पास पैसे नहीं है, सपोज आपने पैसे के जगह पे दूसरा कुछ सामान दे दिया सामने वाले को, तो वो क्या हो गया, वो क्या कहलाएगा, वो एक मनीज वर्थ हो गया। जो आपने मनी के बदले में, पैसे के बदले में जो चीज़ दे दी उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मनीज वर्थ। तो ये हमने Transaction का मतलब समझ लिया कि बेसिकली Transaction होता क्या है। Transaction मतलब सिंपल, Transaction मतलब लेन देन। अगर मैं एकदम ईजी लैंग्वेज में बोलूँ तो transaction is nothing but transaction मतलब लेन देन। अभी Transaction को हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। Transaction जनरली हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है मॉनेटरी Transaction, सबसे पहला होता है मॉनेटरी Transaction, दूसरा होता है नॉन मॉनेटरी Transaction. तो हम लोग एक एक करके दोनों को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मॉनेटरी Transaction. इसका मतलब क्या होता है, देखिए जैसा नाम में दिया है मॉनेटरी, मॉनेटरी का मतलब क्या होता है, मॉनेटरी मतलब जहां पैसा इन्वॉल्व है। देखिए मॉनेटरी Transaction मतलब क्या कि वो Transaction जहां पे पैसा इन्वॉल्व है। जैसे मान लीजिए, जैसे मैंने आपको बताया कि सपोज आप कोई दुकान पे जाते हो और आप कोई चीज़ खरीदते हो और सामने आपने रिटर्न में दुकानदार को पैसे दे दिए, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, मॉनेटरी Transaction. तो मॉनेटरी Transaction मतलब जहाँ पे पैसा इन्वॉल्व है, जहाँ पे मनी इन्वॉल्व है, उसी को हम लोग बोलते हैं मॉनेटरी Transaction. और उसी तरीके से जो नॉन मॉनेटरी, जैसा नाम में लिया नॉन मॉनेटरी, तो नॉन मॉनेटरी में क्या है, क्योंकि मॉनेटरी में पैसा इन्वॉल्व है, नॉन मॉनेटरी में पैसा इन्वॉल्व नहीं है, तो नॉन मॉनेटरी मतलब जहाँ पे पैसा इन्वॉल्व नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो मॉनेटरी Transaction है, मॉनेटरी Transaction में बेसिकली दो कैटेगरीज होती है। सबसे पहला होता है कैश Transaction, दूसरा होता है क्रेडिट Transaction. तो दोनों को हम लोग समझते हैं क्या होता है कैश Transaction, क्रेडिट Transaction. तो सबसे पहला है कैश Transaction. जैसा नाम में ही दिया कैश Transaction. कैश Transaction मतलब क्या होता है, वो Transaction जिसमें बेसिकली कैश इन्वॉल्व है। जैसे मैंने एग्जांपल, सेम एग्जांपल आपको बताऊँ, जैसे आप कोई दुकान पे जाते हो, सपोज आपने आप एक दुकान पे गए, आपने सामने मोबाइल परचेस किया, आपने सामने सामने वाले दुकानदार को पैसे दिए, तो वहाँ पे क्या हो गया, आपने गुड्स परचेस किया और सामने आपने दुकानदार को पैसे दे दिए, और पैसे कभी दिए, तुरंत दे दिए, इसके लिए उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कैश Transaction. जहां पे कैश इज पेड और रिसीव्ड इमीडिएटली, मतलब जहां पे पैसा तुरंत इन्वॉल्व है, मतलब Transaction हुआ और उसके बाद पैसा इन्वॉल्व है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कैश Transaction.
उसी तरीके से दूसरा जो कैटेगरी है क्रेडिट Transaction. क्रेडिट मतलब क्या होता है, देखिए क्रेडिट मतलब क्या होता है, क्रेडिट मतलब उधार। क्रेडिट का मतलब क्या होता है, उधार। क्रेडिट Transaction में क्या होता है, क्रेडिट Transaction में भी पैसा इन्वॉल्व होता है, बट क्रेडिट Transaction में पैसा is involve at a later stage. Credit transaction में क्या है, यहाँ पे क्रेडिट Transaction में क्या होता है, कैश इज नॉट पेड और रिसीव्ड इमीडिएटली। जैसा मैंने आपको यहाँ पे देखा कि कैश Transaction में क्या होता है, पैसा इमीडिएटली इन्वॉल्व है, वेर एज क्रेडिट Transaction में क्या होता है, पैसा इन्वॉल्व नहीं। जैसे आपने जो मोबाइल परचेस किया, सपोज आपने उस दुकानदार को बोल दिया कि मैं आपको पैसे तुरंत नहीं दूंगा, मैं आपको तीस दिन बाद पैसे दूंगा, तो ये क्या हो गया, ये एक क्रेडिट Transaction हो गया। पैसा इन्वॉल्व है लेकिन not at that point of time, तो कैश इज नॉट पेड और रिसीव्ड इमीडिएटली, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रेडिट Transaction. सिंपल आपको समझना है, क्रेडिट Transaction मतलब क्या, जो उधार का Transaction उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रेडिट Transaction. तो यहाँ पे हमने दोनों चीज समझी, सबसे पहला कैश Transaction, दूसरा क्रेडिट Transaction. कैश Transaction में cash is involve immediately, whereas in credit transaction cash is not involve immediately but at a later stage. ठीक है, तो ये दो चीजें समझा हमने मॉनेटरी में। दूसरा जो हमने देखा था नॉन मॉनेटरी, नॉन मॉनेटरी जैसे मैंने आपको बताया कि जहाँ पे पैसा इन्वॉल्व नहीं है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बार्टर सिस्टम। जैसे कि पहले पुराने ज़माने में जब पैसे नहीं हुआ करते थे तो उस टाइम पे क्या होता था, उस टाइम पे लोग एक दूसरे की चीज़ें एक्सचेंज करते थे, क्योंकि पैसे इन्वॉल्व नहीं होते थे, तो उस टाइम पे लोग एक दूसरे के चीज़ें एक्सचेंज करके अपना जो भी नीड है उसको सेटिस्फाई करते थे। तो उसी को हम लोग क्या बोलते थे, बार्टर सिस्टम। उसको हम लोग क्या बोलते थे, बार्टर सिस्टम। जैसे एग्जांपल के लिए कोई फार्मर है, फार्मर क्या करेगा, फार्मर को सपोज कुछ मशीनरी की ज़रूरत है तो वो मशीन वाले के पास जाएगा, उसको सामने मशीनरी परचेस करेगा और सामने उसको रिटर्न में पैसे नहीं देगा, बल्कि सपोज उसने अपने क्रॉप्स दे दिए, तो वो क्या होगा, एक बार्टर Transaction हो गया, क्योंकि यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व नहीं है बल्कि Goods एक दूसरे से एक्सचेंज हो रहे हैं, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बार्टर एक्सचेंज। यहाँ पे देख सकते हो does not involve exchange of money. तो यहाँ पे हमने Transaction की दो कैटेगरीज देखी, Transaction का मतलब समझा और हमने देखा कि मॉनेटरी Transaction क्या होता है, नॉन मॉनेटरी Transaction क्या होता है, ये हमने चीज़ें समझी। Moving on to the next concept, next concept है आपका Capital. यहाँ पे ध्यान से समझना Capital का मतलब क्या होता है। देखिए Capital का मतलब क्या होता है वो समझते हैं। अगर मैं सबसे आसान भाषा में बोलूँ तो Capital का मतलब क्या होता है, जब कभी भी कोई बिजनेसमैन अपने Business में जो भी पैसा लगाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Capital. Capital मतलब क्या होता है, जो भी Business ओनर, या तो आप Proprietor बोलो, ओनर बोलो, फाउंडर बोलो, जो भी Business का ओनर है, मालिक है, वो अपने Business में जो भी पैसा लगाता है, इन्वेस्ट करता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Capital. जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज कीजिए एक पर्सन है मिस्टर राम। राम राम ने क्या किया, अपना एक Business स्टार्ट किया। राम ने क्या किया, अपना एक Business स्टार्ट किया और उसने कौन सा Business स्टार्ट किया, सपोज कीजिए इसने कपड़े की दुकान खोली और उसने जब Business स्टार्ट किया तो उसने एक लाख रुपए से अपना Business स्टार्ट किया। तो ये जो एक लाख रुपए उसने जब Business के स्टार्ट में पैसा लगाया Business में, ये क्या हो जाएगा, ये इसका Capital हो जाएगा। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये हो जाएगा इसका Capital. Capital मतलब जो भी पैसा बिजनेसमैन अपने Business में लगाता है पैसे, उसी को हम लोग बोलते हैं Capital. तो यहाँ पे Capital का मतलब क्या होता है, amount invested by the owner into the business.
जो भी पैसा हम बिजनेस में लगाते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं Capital. सिंपल आसान भाषा में समझते हैं। तो यहाँ पे आपने Capital का मतलब समझ लिया। फिर नेक्स्ट समझते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो उसी से रिलेटेड है, जो कि है Drawings. तो देखिए Drawings का मतलब क्या होता है, मैं पहले आपको वो समझाता हूँ। जैसा मैंने आपको बताया कि राम ने अपना एक बिजनेस स्टार्ट किया और उसने बिजनेस में एक लाख रुपए लगाया, तो वो क्या हो गया उसका Capital. सपोज कीजिए कल उठ के राम को पैसे की जरूरत पड़ी, तो उसने क्या किया, उसने अपने बिजनेस से, सपोज कीजिए राम को कल उठ के पाँच हज़ार की जरूरत पड़ी, राम को क्या हो गया, राम को पाँच हज़ार की जरूरत पड़ी, तो राम ने क्या किया, अपने बिजनेस, ये जो एक लाख रुपया बिजनेस में डाला था उसने, उसमें से पाँच हज़ार रुपया उसने विड्रॉ कर लिया, निकाल लिया, बिजनेस में से निकाल लिया उसने, बिजनेस में से क्या किया उसने, बिजनेस में से विड्रॉ किया, बिजनेस में से विड्रॉ किया, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे Drawings. Drawings मतलब जो भी बिजनेसमैन अपने बिजनेस से पैसा निकालता है, बट किसके लिए निकालता है, पर्सनल यूज के लिए। एक चीज ध्यान देना कि जब जो भी बिजनेसमैन पैसा निकालेगा वो पर्सनल यूज के लिए होना चाहिए। तो Drawings का मतलब क्या होता है, Drawings मतलब जो भी पैसा, जो भी बिजनेस ओनर अपने बिजनेस में से पैसा निकालता है for personal use, for his personal use, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Drawings. तो जैसा हमने इस केस में देखा था कि राम ने पाँच हज़ार रुपये अपने बिजनेस में से निकाला फॉर हिज पर्सनल यूज, तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Drawings. तो drawings is nothing but amount of cash और goods withdrawn by the owner from the business for his personal use. तो यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती है, या तो कैश भी विड्रॉ किया या तो दूसरा हो सकता है Goods भी। जैसे कि हमने देखा था कि जो राम ने बिजनेस स्टार्ट किया, सपोज कपड़े का बिजनेस स्टार्ट किया, तो अगर उसने सपोज कैश ना निकालने की जगह पे कुछ अपना Goods विड्रॉ कर लिया पर्सनल यूज के लिए, तो वो भी एक टाइप का ड्राइंग कहलाएगा। ड्राइंग में दोनों चीज़ें हो सकती है, या तो कैश आ जाएगा या तो दूसरा Goods हो सकता है। और सबसे मेन चीज़ें जो होनी चाहिए, पर्सनल यूज होना चाहिए, ना कि उसके बिजनेस यूज के लिए। सपोज कीजिए जो पाँच हज़ार निकाला उसने उससे से वापस Goods परचेस कर लिया, तो वो उसका Drawings नहीं कहलाएगा, क्योंकि वो उसने वापस से बिजनेस यूज के लिए ही उसको यूज़ किया। तो एक चीज़ ध्यान देना है, Drawings के लिए सबसे पहला कंडीशन होना चाहिए कि पर्सनल यूज होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमने दो चीज़ें समझी, Capital का मतलब और दूसरा ड्राइंग का मतलब। Capital मतलब सिंपल आपको समझना है, जो बिजनेस में पैसा लगाया उसको हम बोलेंगे Capital, और जो बिजनेस से पैसा निकाला for the personal use that will be called as a drawings. तो दो चीज़ें हमने समझी यहाँ पे। फिर उसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है आपका Goods. Goods का मतलब क्या होता है, तो देखिए आप में से सभी लोगों को Goods का मतलब तो डेफिनेटली पता होगा, फिर भी मैं आपको बता दूं। देखिए Goods मतलब क्या होता है, Goods मतलब कोई भी चीज़ हो सकती है। Goods मतलब एनीथिंग जो बेसिकली आप देख सकते हो, उसे टच कर सकते हो, तो वो क्या होता है बेसिकली Goods. तो goods is nothing but goods can be any item, material, consumable substances which are sold to the customer. जो आप कस्टमर को बेचते हो वो बेसिकली क्या होता है, Goods. तो यहाँ पे हमने Goods का मतलब देख लिया। Goods मतलब कोई भी चीज़ हो सकती है, it it means any any material, ठीक है। तो Goods का हमने मतलब समझ लिया। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है जो कि है Stock.
जिसे हम लोग Inventory भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लोग Stock का मतलब क्या होता है वो समझते हैं, Stock या तो Inventory. देखिए Stock का मतलब क्या होता है, Stock मतलब any goods which are lying in the business for, for the purpose of sale. मतलब जो भी आपने बिजनेस में जो भी गुड्स रखा है बेचने के लिए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Stock. जैसे एग्जांपल के लिए आप कोई डीमार्ट जाते हो, कोई शॉपिंग सेंटर जाते हो, तो वहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे गुड्स लाइन से पूरे रैकेट में लगे होते हैं। तो उसको मैं अगर, अगर एक वर्ड में बोलूँ तो वो क्या है, एक Stock है। Stock मतलब Inventory है। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Stock या तो Inventory. तो यहाँ पे आप देख सकते हो मीनिंग, अभी हम लोग Stock का मीनिंग समझते हैं। Stock मतलब क्या होता है, the goods kept on the premises of the shop और warehouse and are available for sale. मतलब जो भी चीज़ मैंने बिजनेस में बेचने के लिए रखी है वो सारी चीज़ें मेरी Stock कहलाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे Stock का मतलब हमने समझ लिया, और Stock और Inventory जनरली दोनों सेम होता है। तो यहाँ पे हमने Stock का मतलब समझ लिया। फिर Stock से रिलेटेड दो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, ओपनिंग Stock और क्लोजिंग Stock. तो ये दोनों चीज़ों को भी समझते हैं। देखिए ओपनिंग Stock का मतलब क्या होता है, Stock का मतलब तो मैंने आपको बता दिया, जो भी मेरे बिजनेस में गुड्स पड़े हैं, जो भी मेरे बिजनेस में माल पड़ा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Stock. तो ओपनिंग Stock का मतलब क्या होता है, देखिए ओपनिंग Stock का मतलब क्या होता है, जो भी मेरे बिजनेस में गुड्स पड़े हैं, जो भी मेरे बिजनेस में माल पड़ा है साल के पहले दिन, at the beginning of the year, उसको मैं क्या बोलूंगा, ओपनिंग Stock. तो ओपनिंग Stock मतलब क्या होता है, जो भी मेरे बिजनेस में गुड्स पड़े हैं साल के पहले दिन, उसको मैं क्या बोलूंगा, ओपनिंग Stock. और जनरली हमारा ACCOUNTS में जो हमारा साल का पहला दिन होता है वो होता है फर्स्ट अप्रैल। तो फर्स्ट अप्रैल के दिन जो भी मेरे गुड्स मेरे बिजनेस में पड़े हैं अनसोल्ड, that are unsold, तो वो सारी चीज़ों को हम लोग क्या बोलेंगे, ओपनिंग Stock. तो वो सारी चीज़ों को हम लोग बोलेंगे ओपनिंग Stock. तो ओपनिंग Stock मतलब क्या है, goods lying unsold in the beginning of the year, मतलब साल के शुरुआत में जो भी गुड्स मेरे बिजनेस में पड़े हैं उसको हम लोग बोलेंगे ओपनिंग Stock. फिर उसी तरीके से जो आपका क्लोजिंग Stock है, जैसे ओपनिंग Stock मतलब क्या है, जो साल के शुरुआत में है, उसी तरीके से क्लोजिंग Stock मतलब क्या है, जो साल के एंड में है, साल के एंड में जो भी हमारे बिजनेस में जो भी Stock बच जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोजिंग Stock. तो क्लोजिंग Stock मतलब क्या है, goods lying unsold in the end of the year. और जनरली हमारा एंड ऑफ द ईयर कब होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को होता है, क्योंकि हमारा ओपनिंग फर्स्ट अप्रैल को होता है ACCOUNTS में, और आपका, आपका एंड ऑफ द ईयर होता है थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो ये हमने दो चीज़ें समझी, ओपनिंग Stock का मतलब और क्लोजिंग Stock का मतलब। तो यहाँ पे हमने चार कॉन्सेप्ट समझे। सबसे पहला गुड्स का मतलब समझा, गुड्स मतलब कोई भी चीज़ें हो सकती है। दूसरा हो गया हमने Stock का मतलब समझा, Stock या Inventory जिसे हम लोग दोनों जनरली एक ही टर्म है, Stock का मतलब हमने समझा। फिर उसके बाद हमने ओपनिंग Stock का मतलब समझा और क्लोजिंग Stock का मतलब समझा। तो ये चीज़ें हमने समझी। फिर moving on to the next concept, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, या आपको अच्छे से ध्यान देना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, Debtor और Creditor. तो यहाँ पे ध्यान से समझना ये चीज़ें, क्योंकि बहुत सारे लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन होता है Debtor और Creditor में। तो यहाँ पे Debtor और Creditor का मतलब समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Debtor का मतलब क्या होता है। देखिए Debtor का मतलब क्या होता है मैं आपको वो समझाता हूँ। देखिए Debtor मतलब क्या होता है, Debtor मतलब वो पर्सन जिससे आपको पैसा लेना है। Debtor मतलब क्या, वो पर्सन, कोई भी व्यक्ति जिससे आपको पैसा लेना है। Debtor मतलब जिससे आपको पैसा लेना है।
ठीक है, तो यहाँ पे Debtor का मतलब समझा कि जिससे आपको पैसा लेना है, और उसी तरीके से Creditor का मतलब क्या होता है, Creditor मतलब उसका उल्टा हो गया। Creditor मतलब जिसको पैसा आपको देना है, Creditor मतलब जिसको पैसा आपको देना है। यहाँ पे हमने दो चीज़ें समझी, पहला Debtor का मतलब और Creditor का मतलब। इसे हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके समझते हैं कि Debtor और Creditor का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे हम लोग छोटा सा एक एग्जाम्पल लेते हैं और समझते हैं Debtor और Creditor का मतलब क्या होता है। तो सपोज कीजिए हम लोग उसी एग्जाम्पल को लेते हैं, मिस्टर राम। राम एक पर्सन है, ठीक है, और ये अपना Business कर रहा है, इसका एक Business है, इसका एक Business है, सपोज कीजिए इसका कपड़े का एक Business है, ठीक है। सपोज कीजिए राम का एक कस्टमर है श्याम, राम का एक कस्टमर है श्याम। वो श्याम राम के पास आके सपोज कीजिए उसने हज़ार रुपये का Goods Purchase किया। क्या किया उसने, हज़ार रुपये का इसने Goods Purchase किया। किससे, राम से Goods Purchase किया, इसने राम से हज़ार रुपये का Goods खरीदा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे श्याम ने राम को हज़ार रुपये तुरंत नहीं दिए। राम, श्याम ने राम को क्या बोला, मैं Goods हज़ार रुपये का जो खरीद रहा हूँ इसका पैसा मैं तुझे तीस दिन बाद दूंगा, आफ्टर थर्टी डेज, क्योंकि मेरे पास अभी पैसे नहीं है, मैं तुझे तीस दिन बाद इसके पैसे दूंगा। तो ये क्या हो गया, राम ने इसको Goods भेज दिया और इसको तीस दिन बाद श्याम से हज़ार रुपये लेना है। तो यहाँ पे क्या हो गया, राम को श्याम से कितना लेना है, हज़ार रुपया श्याम से लेना है, हज़ार रुपया श्याम से लेना है। तो श्याम क्या हो जाएगा, श्याम राम के लिए Debtor हो जाएगा। तो क्योंकि Shyam is liable to pay one thousand rupees to Ram, इसको हज़ार रुपये राम को देना है, तो ये क्या हो जाएगा, श्याम राम के लिए Debtor हो जाएगा। तो अगर मैं बोलूँ श्याम कौन है यहाँ पे, Debtor है, क्योंकि Debtor किसका Debtor है, राम का Debtor है, क्योंकि श्याम को राम से पैसे लेना है। तो यहाँ पे सिंपल आपको समझना है कि जिस किसी भी व्यक्ति से अपने को पैसा लेना है, जिस किसी भी पर्सन से हमको पैसा लेना है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Debtor। और हमारे केस में राम के लिए कौन है, राम के लिए Debtor कौन है, श्याम। श्याम हमारा Debtor है क्योंकि उससे हमको पैसा लेना है। तो ये चीज़ें हमने समझ ली। तो यहाँ पे Debtor कौन हो जाएगा, यहाँ पे Debtor हो जाएगा श्याम। उसी तरीके से Creditor का भी मतलब समझते हैं। सपोज कीजिए इसी एग्जांपल को कंटिन्यू करते हैं। सपोज कीजिए राम का एक सप्लायर है अशोक, राम का एक सप्लायर है अशोक, जिससे जनरली राम हमेशा Goods Purchase करता है। तो राम ने क्या किया, सपोज कीजिए राम ने अशोक से सपोज कीजिए ट्वेंटी थाउजेंड का Goods Purchase किया, बट ये क्या किया, क्रेडिट में परचेस किया, उधार में परचेस किया, ठीक है। तो इसने तुरंत पैसे नहीं दिए इसको, इस, इसने क्या किया, क्रेडिट में परचेस किया। इसका मतलब Ram is liable to pay twenty thousand rupees to Ashok, मतलब राम को अशोक को पैसा देना है, राम को अशोक को पैसा देना है। तो उस केस में अशोक क्या हो जाएगा, Ashok will be become the creditor, creditor of Ram. Ashok कौन हो जाएगा यहाँ पे, अशोक कौन बन जाएगा यहाँ पे, Creditor हो जाएगा, क्योंकि Creditor किसका हो जाएगा, राम का Creditor हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने दोनों चीज़ समझी कि जिससे हमको पैसा लेना है वो हमारा हो जाता है Debtor, और जिसको हमको पैसा देना है, हमको यहाँ पे अशोक को पैसा देना है, और श्याम से पैसे लेना है। तो इसके लिए मेरा Debtor कौन हो गया? मेरा Debtor हो गया श्याम और मेरा Creditor हो गया अशोक। तो ये हमने दोनों चीज़ें समझी, Debtor और Creditor. सिंपल आपको एक चीज़ें ध्यान देनी है, जिससे आपको पैसा लेना है वो पर्सन आपका होगा Debtor, और जिसको आपको पैसा देना है उस वो हो जाएगा आपका Creditor. तो ये हमने दो कॉन्सेप्ट समझे, Debtor और Creditor का। तो यहाँ पे मीनिंग देख लेते हैं एक बार। Debtor का मतलब क्या होता है? Person from whom we have to receive money, we have to receive money, हमको पैसा लेना है। और Creditor मतलब person to whom we have to pay, हमें उसे पैसा देना है। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने फोटो में यहाँ पे आप देख सकते हो, जो प, जो पर्सन पैसा देने वाला है उसको हम लोग बोलते हैं Debtor, और जो पर्सन पैसा लेने वाला है वो होता है Creditor. ठीक है, तो ये हमने Debtor और Creditor का मतलब समझा। फिर आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे, जो कि है एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस का मतलब समझते हैं। देखिए एक्सपेंसेस का मतलब सिंपल समझना है, एक्सपेंसेस मतलब क्या होता है? एक्सपेंसेस मतलब खर्चा। एक्सपेंसेस का मतलब क्या होता है? खर्चा। खर्चा किसका खर्चा? Business का खर्चा। जो भी Business में आपके जो भी खर्चे हो रहे हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सपेंसेस। Business में जो भी हमारे खर्चे हो रहे हैं, चाहे वो Goods Purchase करना हो या चाहे कोई, चाहे वो मशीनरी परचेस करना हो, फर्नीचर परचेस करना हो, कोई भी किस्म का खर्चा हम जो Business में करते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सपेंसेस। तो एक्सपेंसेस क्या है? Money spend by the business और cost incurred by the business. जो भी हम लोग Business में खर्चे कर रहे हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सपेंसेस। तो ये हमने एक्सपेंसेस का मतलब समझा। और जनरली हम लोग एक्सपेंसेस को तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है Capital एक्सपेंडिचर, दूसरा होता है Revenue एक्सपेंडिचर, तीसरा होता है डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पे हम लोग तीनों चीज़ों को समझते हैं। देखिए हमने एक्सपेंडिचर का मतलब तो समझ लिया। एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है कि जो भी आपके Business में जो खर्चे हो रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं एक्सपेंडिचर। अभी हम लोग एक एक करके समझते हैं कि ये जो हमने एक्सपेंडिचर को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिए, जो ये एक्सपेंडिचर को हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है उसका हम लोग मतलब समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Capital एक्सपेंडिचर क्या होता है। देखिए Capital एक्सपेंडिचर क्या होता है मैं आपको वो समझाता हूँ। देखिए Capital एक्सपेंडिचर मतलब क्या होता है, वो सारे खर्चे जिसका बेनिफिट आपको लॉन्ग टर्म में होगा, वो सारे खर्चे जिसका आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट होगा, long term benefit. Long term benefit किसमें होगा? जैसे आपने कोई प्रॉपर्टी परचेस की, आपने कोई लैंड परचेस किया, कोई बिल्डिंग परचेस किया, कोई आपने फर्नीचर परचेस किया, तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारे जो भी चीज़ें ये आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट देने वाले हैं। तो इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको, इसको हम लोग बोलेंगे Capital एक्सपेंडिचर। जो भी आपने खर्चा ऐसे Assets को बाय करने में लगाया है जिसका आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट होगा। या तो अगर मैं बोल दूं all the expenditure incurred on the fix asset. Fix asset मतलब वो असेट जो लॉन्ग टर्म के नेचर के होते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो जो आपका घर हो गया, प्रॉपर्टी हो गया, जो मशीनरी हो गया, वो सारी चीज़ें में आप जो भी खर्चे करते हो वो सारे खर्चे को हम लोग बोलते हैं Capital एक्सपेंडिचर। सिंपल आपको याद रखना है, जो खर्चे आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट होंगे उसको हम लोग बोलेंगे Capital एक्सपेंडिचर। और ये जनरली लॉन्ग टर्म क्या होता है? लॉन्ग टर्म मतलब जिसका बेनिफिट एक साल से ज़्यादा होना चाहिए, more than one year, more than one year, more than one year. तो एक साल से ज़्यादा अगर कोई, अ, खर्चे में मेरे को बेनिफिट हो रहा है उसको मैं बोलूँगा Capital एक्सपेंडिचर। उसी तरीके से दूसरा एक्सपेंडिचर है Revenue एक्सपेंडिचर। Revenue एक्सपेंडिचर मतलब क्या? Revenue एक्सपेंडिचर मतलब वो सारे खर्चे जो बेसिकली आपको शॉर्ट टर्म बेनिफिट दे रहे हैं, शॉर्ट टर्म बेनिफिट दे रहे हैं। क्या दे रहे हैं? शॉर्ट टर्म बेनिफिट। या तो आप बोल सकते हो जो आपके बिजनेस में डे टू डे के जो खर्चे हैं, बिजनेस में जो day to day operating expenses, operating expenses, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Revenue expenditure. Revenue expenditure मतलब जैसे आपके बिजनेस के डेली के खर्चे, जैसे आपने कोई Goods परचेस किया, आपने रेंट पे किया, सैलरी पे किया, रिपेयर्स में जो खर्चे किए, वो सारे खर्चे जो है जो आपके डेली बिजनेस चलाने के लिए लगेंगे, वो सारे चीज़ों को हम लोग बोलेंगे Revenue एक्सपेंडिचर। Revenue एक्सपेंडिचर मतलब वो सारे खर्चे जो बेसिकली शॉर्ट टर्म नेचर है, या तो अगर मैं बोलूँ जिसका बेनिफिट एक साल से कम के लिए होता है, जिसका बेनिफिट लेस देन वन ईयर, तो ये इसको हम लोग बोलते हैं Revenue एक्सपेंडिचर। यहाँ पे आपने दो चीज़ें समझी, Capital मतलब जो लॉन्ग टर्म के नेचर के खर्चे हैं उसको हम लोग बोलेंगे, अ, Capital एक्सपेंडिचर, और जो Revenue एक्सपेंडिचर है जो मेरे बिजनेस को डे टू डे चलाने के खर्चे हैं, day to day operating expenses which are short term in nature, उसी को हम लोग बोलेंगे Revenue एक्सपेंडिचर। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो कॉन्सेप्ट है जो कि है डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट हमारा एक्सपेंडिचर का टाइप है डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर। तो ये हम लोग समझते हैं डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर क्या होता है। देखिए सिंपल अगर मैं आपको समझाऊं डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर मतलब क्या होता है, तो देखिए बेसिकली डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर क्या होता है। देखिए डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर मतलब वो एक्सपेंडिचर जिसका बेसिकली नेचर तो रेवेन्यू का है बट उसका बेनिफिट आपको एक साल से ज़्यादा के लिए हो रहा है। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको समझाऊं तो जैसे आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया और आपने बिजनेस के स्टार्ट के टाइम पे एक एडवर्टाइजमेंट के लिए बहुत ही हैवी एक्सपेंडिचर किया, जैसे आपने, अ, बड़े-बड़े बोर्डिंग्स, अ, होर्डिंग्स लगा दिए सभी जगह पे, तो वो क्या हो गया, एक एडवर्टाइजमेंट हो गया। तो जो भी एडवर्टाइजमेंट पे आपने खर्चा किया, क्या उसका बेनिफिट आपको एक साल तक ही होगा? आंसर ही नहीं, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट में जो भी खर्चा किया आपने उसका बेनिफिट हो सकता है आपको एक साल से ज़्यादा हो, उसका बेनिफिट आपको अक्रॉस द ईयर हो, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, deferred Revenue expenditure. Deferred Revenue expenditure मतलब वो एक्सपेंडिचर जिसका नेचर तो रेवेन्यू है बट जिसका बेनिफिट आपको एक साल से ज़्यादा या तो लॉन्ग टर्म के लिए हो रहा है, उसको हम लोग बोलेंगे डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर। तो डेफर्ड Revenue एक्सपेंडिचर मतलब क्या, वो एक्सपेंडिचर जिसका बेनिफिट, जिसका बेनिफिट आपको मोर देन वन ईयर हो रहा है, more than one year, but जिसका नेचर रेवेन्यू का है, जिसका नेचर क्या है, नेचर, नेचर है रेवेन्यू का, ठीक है। जिसका हमने बेस्ट एग्जांपल देखा था, एग्जांपल देखा था एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस, वो हो गया आपका डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पे हमने तो तीनों चीज़ें समझी, Capital एक्सपेंडिचर क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है और डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है। हम लोग ने तीनों एक्सपेंडिचर के टाइप्स देख लिए। फिर moving on to the next concept जो कि है आपका इनकम और रेवेन्यू। इनकम और रेवेन्यू, तो यहाँ पे हम लोग समझते हैं इनकम क्या होता है, इनकम का मतलब क्या होता है। देखिए इनकम का मतलब सिंपल आपको समझना है, इनकम मतलब क्या, आप बिजनेस में जो भी Goods बेच के जो भी आपको पैसा मिल रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनकम। इनकम मतलब जो भी बिजनेस में आप Goods बेच रहे हो और उसको जो बेच के जो भी आपको पैसा मिल रहा है उसको हम लोग बोलते हैं इनकम या तो रेवेन्यू बोलते हैं। तो यहाँ पे इनकम या तो रेवेन्यू का मतलब हम लोग देखते हैं money received by the business by selling its goods और सर्विस। बिजनेस में जो भी चीज़ हम लोग बेच के जो भी हमको पैसा मिल रहा है उसी को हम लोग बोलेंगे इनकम। तो यहाँ पे हम लोग ने इनकम का मतलब देख लिया। फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आ जाता है Discount. फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है Discount. Discount का मतलब समझते हैं। तो हालांकि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स लोग को Discount का मतलब ऑलरेडी पता होगा, फिर भी हम लोग समझते हैं। देखिए Discount का मतलब आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छे से पता होगा, क्योंकि आप लोग डे टू डे बेसिस पे आप ये वर्ड डेली यूज करते हो। क्योंकि जब कभी भी आप कोई चीज़ खरीदने जाते हो तो सबसे पहले चीज़ आप दुकानदार से क्या मांगते हो, Discount. तो Discount का मतलब क्या होता है, Discount is nothing but a concession, मतलब it's a kind of relief. आप जो भी चीज़ खरीदते हो उसमें से जो भी प्राइस में से जो भी आपको कंसेशन मिलता है उसको हम लोग क्या बोलते हो, Discount. Discount is nothing but a concession. Concession मतलब क्या होता है, छूट, given by the seller to the buyer. Discount कौन देगा, सेलर देगा, क्योंकि जब बायर सेलर के पास से Goods परचेस करेगा तो Discount कौन देगा, सेलर देगा। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Discount. Discount is nothing but simple आपको समझना है, इट्स अ कंसेशन और it's a kind of relief और रिबेट। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको समझना है कि Discount मतलब नथिंग बट अ कंसेशन। और जनरली बिजनेस में हमारे Discount दो किस्म के होते हैं। बिजनेस में हम लोग Discount को दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है ट्रेड Discount, दूसरा होता है कैश Discount. तो दोनों चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ट्रेड Discount क्या होता है। देखिए ट्रेड Discount क्या होता है वो हम लोग समझते हैं। जब कभी भी कोई Goods आप परचेस करते हो और जब परचेस के टाइम पे जो सेलर आपको Discount देता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रेड Discount. जैसे एग्जाम्पल एक लेते हैं और समझते हैं इसको। जैसे एग्जाम्पल, उसी एग्जाम्पल को लेते हैं, हमारा राम वाला एग्जाम्पल। हमारे केस में राम है। सपोज राम का एक सप्लायर था, जैसे हमारे केस में अशोक। सपोज राम अपने सप्लायर के पास जाता है, सेलर के पास जाता है और उससे एक हज़ार रुपये का Goods परचेस करता है। कितने का, हज़ार रुपये का Goods परचेस करता है। हज़ार रुपये का यहाँ पे क्या किया है, Goods परचेस किया। तो यहाँ पे हज़ार रुपये का जब राम ने अशोक से Goods परचेस किया, अपने सेलर के पास से Goods परचेस किया, तो सबसे पहले बात, क्योंकि इसने कुछ बल्क में Goods परचेस किया तो, तो ये जो अशोक है इसने क्या किया, उसने कुछ Discount दे दिया। सपोज इसने मान के चलिए सौ रुपये का इसको Discount दे दिया यहाँ पे, तो फिर इसको नेट राम को कितने में पड़ा Goods, नौ सौ रुपये में पड़ा। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये आपका Discount हो गया।
तो ये क्या हो गया, Discount. Discount मतलब जब कभी भी कोई गुड्स आप परचेस करते हो और at that point of time जो सेलर आपको एक Discount देता है उसको हम लोग बोलते हैं trade discount. Trade discount is nothing but discount at the time of purchase of goods और सर्विसेज। मतलब जब भी आपने गुड्स खरीदा तुरंत आपको सेलर ने एक Discount दे दिया, उसी को हम लोग बोलते हैं ट्रेड Discount. फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट टाइप ऑफ Discount है जो कि है कैश Discount. तो कैश Discount को मतलब समझते हैं हम लोग, कैश Discount क्या होता है। देखिए ट्रेड Discount तो आपको समझ गया कि ट्रेड Discount जब भी आप गुड्स परचेस करते हो तो तभी जो भी Discount दिया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं trade discount. But cash discount क्या होता है? कैश Discount बेसिकली वो Discount होता है जब भी आप पेमेंट करो उस टाइम पे जो भी सेलर आपको Discount देगा उसको हम लोग बोलेंगे cash discount. Cash discount is nothing but a discount given at the time of payment. जब भी आप पेमेंट करोगे तो उस टाइम पे जो भी Discount आपको सेलर देगा उसको हम लोग बोलेंगे कैश Discount. तो discount given at the time of payment. और ये बेसिकली क्यों दिया जाता है हम लोग उसे वो समझते हैं। तो इसी एग्जांपल को अगर हम लोग समझेंगे कि जैसा कि हमने देखा था राम ने अशोक से गुड्स परचेस किया हज़ार रुपये का, जिसमें अशोक ने सौ रुपये का उसको Discount दिया और ये आपका हो गया ट्रेड Discount. ये क्या था आपका ट्रेड Discount. और अज्यूम कीजिए ये जो गुड्स बेचा था अशोक ने राम को, ये क्रेडिट पे बेचा था, क्रेडिट मतलब उधार पे बेचा था और ये तीस दिन के लिए उधार पे बेचा था। तो यहाँ पे अशोक ने क्या किया था, अशोक ने राम को तीस दिन के क्रेडिट पे गुड्स बेचा था। तो सपोज कीजिए अशोक क्या बोलता है, अशोक राम को क्या बोलता है, अगर तू मुझे पेमेंट दस दिन के अंदर पेमेंट दे देता है तो मैं तुझे एक सौ रुपए का और Discount दे दूंगा। तो यहाँ पे ओरिजिनली उसने उसको तीस दिन का टाइम दिया था, बट सपोज अशोक क्या बोलता है, अशोक को पैसे की जरूरत है, इसके लिए उसने क्या किया, उसने राम को एक ऑफर दिया कि भाई तू अगर मुझे दस दिन के अंदर पैसा दे देगा तो मैं तेरे को एक सौ रुपये का और Discount दे दूंगा। तो अगर राम दस दिन के अंदर पेमेंट कर देता है तो उसको एक सौ रुपये का और Discount मिल जाएगा। तो उसको फाइनल अगर गुड्स कितने का पड़ेगा, आठ सौ रुपये का। तो ये जो Discount दिया उसने, काय के लिए Discount दिया था, फॉर मेकिंग द पेमेंट्स, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, cash discount. Cash discount, cash discount क्यों देते हैं, ताकि सामने वाला जो बायर है वो पेमेंट जल्दी कर दे। तो ये हमने समझा कि कैश Discount क्यों देते हैं। Cash discount is basically given to encourage the payment. और ये जो आपका Discount है ये आफ्टर ट्रेड Discount दिया जाता है। सबसे पहला आपका जो ट्रेड Discount आता है उसके बाद आपका कैश Discount आता है। सिंपल आपको समझना है कि ट्रेड Discount मतलब जब भी आप गुड्स परचेस करते हो तो वो जो Discount मिलता है उसे हम लोग बोलते हैं ट्रेड Discount. और दूसरा है जो आपका कैश Discount, जो, जो भी Discount आपको पेमेंट के टाइम पे मिलता है उसको हम लोग बोलते हैं कैश Discount. तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें समझी, ट्रेड Discount और cash discount. Moving on to the next concept जो कि है Assets. Assets का मतलब समझते हैं। देखिए असेट का मतलब क्या होता है, असेट मतलब property of any kind. Asset में आपके सभी चीज़ें आ गई, जैसे आपका लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, प्रॉपर्टी हो गया, मशीनरी हो गया, व्हीकल हो गया, कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप हो गया, ये सारे चीज़ें हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, Assets. असेट मतलब property of any kind that is owned by the business. जो भी बिजनेस अपने प्रॉपर्टी को ओन करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Assets. असेट का मतलब क्या होता है, property of any kind owned by the business.
जिसमें असेट्स में क्या क्या चीज़ आती है, जैसे आपकी बिल्डिंग हो गया, प्रॉपर्टी हो गया, मशीनरी हो गया, फर्नीचर हो गया, कंप्यूटर हो गया, ये सारे चीज़ें को हम लोग क्या बोलते हैं, असेट। तो यहाँ पे हमने असेट का मतलब समझा, asset is nothing but property of any kind, जिसमें आपके सभी चीज़ें आ गई। फिर moving on to the next, assets को जनरली हम लोग ने तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। जनरली असेट्स को नॉर्मली हम लोग तीन कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं। सबसे पहला होता है असेट जो कि है फिक्स असेट, दूसरा होता है करंट असेट और तीसरा होता है फिक्टिशियस असेट्स। तो यहाँ पे हम लोग असेट्स के तीनों टाइप को एक एक करके समझते हैं, बेसिकली, अ, ये क्या चीज़ें होती है। बात करते हैं सबसे पहला टाइप का असेट जो कि है फिक्स असेट, जिसे हम लोग नॉन करंट असेट भी बोलते हैं। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन करंट असेट भी बोलते हैं हम लोग, नॉन करंट असेट्स। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं फिक्स असेट क्या होता है। देखिए फिक्स असेट मतलब क्या होता है, ये बेसिकली वो असेट है जिस जो basically long term in nature है, मतलब जिससे आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट होने वाला है। जिसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है जैसे आपका प्रॉपर्टी हो गया, बिल्डिंग हो गया, फर्नीचर हो गया, मशीनरी हो गया, ये सारे जो असेट्स है ये आप लोग क्या एक दो दिन के लिए यूज करते हो? नहीं, ये सारे असेट्स आप लोग सालों साल के लिए यूज करते हो। तो वो सारे असेट जो लॉन्ग टर्म इन नेचर है, जिसका आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट होता है, जिसका आपको बेनिफिट सालों साल तक होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लॉन्ग टर्म असेट। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्स असेट या तो नॉन करंट असेट। तो फिक्स असेट मतलब क्या होता है, assets which are long term in nature और जिसका इकोनॉमिक बेनिफिट, जिसका इकोनॉमिक बेनिफिट हमको एक साल से ज्यादा के लिए होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्स असेट या तो नॉन करंट असेट। जिसमें हमने देखा था कि फिक्स असेट में क्या क्या चीजें आती है, आपका लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, मशीनरी हो गया, फर्नीचर हो गया, लैपटॉप हो गया, कंप्यूटर हो गया, ये सारी चीजें क्या है, ये सारी चीजें फिक्स असेट है। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं करंट असेट। जैसे फिक्स असेट या नॉन करंट असेट जो आपके लॉन्ग टर्म होते हैं, उसी तरीके से करंट असेट क्या होता है, करंट असेट मतलब वो असेट होते हैं जो basically short term in nature है, जो basically short term in nature है। क्या है शॉर्ट टर्म? देखिए assets which are short term in nature और ये जनरली जिसका बेनिफिट आपको एक साल के अंदर तक होता है, या तो आप, आप बोल सकते हैं अप टू वन ईयर, जिसमें आपके कौन कौन से असेट आते हैं, जैसे आपके डेटर्स हो गए, बैंक बैलेंस हो गया, कैश बैलेंस हो गया, बिल रिसीवेबल हो गया, स्टॉक हो गया, ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें वो असेट्स है जो basically short term in nature है, जिसका बेनिफिट आपको एक साल के अंदर तक ही होता है। तो वो सारी चीज़ों को हम लोग क्या बोलते हैं, करंट असेट। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट टाइप ऑफ असेट है जो कि है फिक्टिशियस असेट। फिक्टिशियस असेट्स क्या होता है वो समझते हैं। देखिए फिक्टिशियस असेट्स जनरली क्या होता है वो समझते हैं। फिक्टिशियस असेट्स मतलब बेसिकली वो assets which don't have any physical form and इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इमेजिनरी असेट्स भी बोलते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए मैं बोलूँ, जैसे आपने कोई हैवी एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस इनकर किया, तो ये जो एक्सपेंस है ये बेसिकली क्या है, इसका बेनिफिट आपको लॉन्ग टर्म के लिए होगा, तो वो, वो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्टिशियस असेट। फिक्टिशियस असेट्स क्या होता है, basically assets Which do not have any physical form. इनका कोई फिजिकल फॉर्म नहीं होता, क्योंकि जनरली जो असेट्स होते हैं उसको आप फिजिकली देख, देख सकते हो, टच कर सकते हो, उसको फील ले सकते हो। बट वेरस बात करें फिक्टिशियस असेट की, तो ये बेसिकली वो असेट्स है जिसको बेसिकली आप कोई फिजिकल फॉर्म नहीं होता, but which are also called as imaginary assets, जिसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है, अ, ड-, जो आपका एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्टिशियस असेट, जिसका बे-, बेसिकली बेनिफिट आपको एक साल से ज़्यादा के लिए होता है। तो ये हमने देख लिया, अ, तीन कैटेगरी। सबसे पहला देख लिया फिक्स असेट, जो बेसिकली लॉन्ग टर्म के असेट्स होते हैं, और दूसरा होता है आपका करंट असेट, जो basically short term in nature होते हैं। तीसरा होता है आपका फिक्टिशियस असेट्स, जिसमें हमने देखा जो बेसिकली इमेजिनरी असेट्स होते हैं, जिसका सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है जो आपका एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्टिशियस असेट्स। तो ये हमने देख लिया different types of assets. Moving on to the next. फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है यहाँ पे liabilities. Moving on to the next concept liabilities. Liabilities का मतलब क्या होता है? लायबिलिटीज मतलब वो सारी चीजें जहां पे आपको पैसा देना है। लायबिलिटी मतलब जहां भी आपको पैसा देना है वो क्या होता है, वो सारी चीजें आपकी लायबिलिटीज होती है। लायबिलिटीज मतलब क्या, any amount payable by the business to the outsider. जो भी पैसा आपके बिजनेस में से बाहर वालों को पैसा देना है, जो भी आपके कर्जे हैं, उस वो सारी चीज़ों को हम लोग क्या बोलते हैं, लायबिलिटीज। लायबिलिटीज मतलब सिंपल, जिस किसी को भी आपको पैसा देना है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लायबिलिटीज। तो यहाँ पे जनरली लायबिलिटीज को हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है फिक्स लायबिलिटी, दूसरा होता है करंट लायबिलिटी। तो हम लोग एक एक करके समझते हैं। जैसा आपने देखा था फिक्स असेट मतलब क्या होता है, फिक्स असेट मतलब वो असेट जो लॉन्ग टर्म के नेचर के होते हैं। उसी तरीके से लायबिलिटी में भी सेम कॉन्सेप्ट होता है कि वो लायबिलिटी जो basically long term in nature है, जो बेसिकली जो भी पैसा आपको देना है, जिस, जो, जिसका टेन्योर बेसिकली एक साल से ज़्यादा के लिए है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फिक्स लायबिलिटी। और वेरस बात करें करंट लायबिलिटी, जैसे हमने देखा था करंट असेट्स, तो उसी तरीके से सेम आपका करंट लायबिलिटी भी होता है। करंट लायबिलिटी मतलब वो लायबिलिटी जो basically short term in nature है, या तो आप बोल सकते हो वो सारे लायबिलिटीज जो basically up to the tenure of 1 year है, वो सारे को हम लोग बोलते हैं करंट लायबिलिटीज। तो फिक्स लायबिलिटी क्या है, basically which are long term in nature and which are payable, uh, more than 1 year. जैसे, uh, फॉर बेस्ट एग्जांपल आपका फिक्स लायबिलिटी का है, सब बेस्ट एग्जांपल है आपका, जैसे आपने कोई बैंक से लोन लिया, ठीक है, आपने जब बैंक से लोन लिया तो क्या आप उस लोन का रिपेमेंट एक साल के अंदर तक ही कर दोगे? आंसर है नहीं, क्योंकि जब भी आप बैंक से लोन लेते हो तो उसको आप रिपेमेंट सा-, 5 साल बाद, 10 साल बाद, 20 साल बाद, काफ़ी लंबे टेन्योर में उसका पेमेंट करते हो। तो वो सारी चीज़ों को हम लोग क्या बोलेंगे, फिक्स लायबिलिटी। फिक्स लायबिलिटी मतलब सिंपल वो लायबिलिटी जो basically long term in nature है, मतलब वो सारे पेएबल्स जो एक साल के बियॉन्ड है, उसको हम लोग बोलेंगे फिक्स लायबिलिटी। उसी तरीके से करंट लायबिलिटी है वो liability which are basically short term in nature and which are payable within a 1 year, मतलब जो एक साल के अंदर ही पेएबल है उसको हम लोग बोलेंगे करंट लायबिलिटीज। जिसका, जिसमें आपका क्या क्या चीज़ें आ गया, जैसे आपका क्रेडिटर्स आ गया, बिल्स पेएबल हो गया, बैंक ओवरड्राफ्ट हो गया, जो जनरली एक साल के अंदर ही आपको पे करना है, वो सारी चीज़ें आपका करंट लायबिलिटीज में आ जाती है। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें समझी, फिक्स लायबिलिटी और करंट लायबिलिटी। सेम आपके फिक्स असेट और करंट असेट्स के जैसे ही है, और इसे जनरली हम लोग, अ, नॉन करंट लायबिलिटी भी बोलते हैं।
नॉन करंट लायबिलिटी भी ही बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे हमने देख लिया लायबिलिटीज़ का मतलब। फिर उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है कंटिंजेंट लायबिलिटी। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है आपका यहाँ पे कंटिंजेंट लायबिलिटी। तो यहाँ पे अभी हम लोग समझते हैं कंटिंजेंट लायबिलिटी का मतलब क्या होता है। देखिए लायबिलिटी का मतलब तो हमने समझ लिया था कि बेसिकली लायबिलिटी का मतलब क्या होता है। लायबिलिटी मतलब जिस किसी को भी आपको पैसा देना है वो सारी चीज़ें हो जाती है आपकी लायबिलिटी। लायबिलिटी मतलब जिस किसी को भी आपको पैसा देना है वो सारी चीज़ें हो जाती है आपकी लायबिलिटी। फिर ये कंटिंजेंट लायबिलिटी क्या होता है, इसको समझने के लिए सबसे पहले समझते हैं कंटिंजेंट का मतलब क्या होता है, क्योंकि लायबिलिटी के मतलब तो हमको पता चल गई है। कंटिंजेंट मतलब क्या होता है, कंटिंजेंट मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। कंटिंजेंट मतलब basically it is uncertain. Contingent मतलब अनसर्टन, मतलब हम लोग फिक्स नहीं है, श्योर नहीं है कि भाई ये लायबिलिटी है कि नहीं है। और ये बेसिकली अनसर्टन है क्यों, basically it depends on the future event, मतलब ये फ्यूचर इवेंट के बेसिस पर डिसाइड होगा कि ये लायबिलिटी होगा कि नहीं होगा। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है वारंटी। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आपको समझना है तो समझना है कि वारंटी, जैसे सपोज कीजिए आज आपने एक फ़ोन खरीदा जिसकी जनरली एक साल की वारंटी है, तो आज आपने फ़ोन खरीदा जिसकी एक साल की वारंटी है, तो अगर एक साल के अंदर अगर वो फ़ोन ख़राब हो जाता है तो उस कंपनी की लायबिलिटी हो जाती है कि उस फ़ोन को रिपेयर करके देना, उस फ़ोन को ठीक करके देना। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये अगर एक साल के अंदर within the one year warranty period अगर वो फ़ोन ख़राब होता है तो कंपनी की लायबिलिटी होती है कि उसको उस मोबाइल फ़ोन को ठीक करके रिपेयर करके देना। अगर एक साल तक के अंदर, अगर एक साल के अंदर वो फ़ोन ख़राब नहीं होता तो उस केस में कंपनी की लायबिलिटी नहीं होती। तो यहाँ पे क्या हो गया, फ्यूचर इवेंट के बेसिस पे आपकी लायबिलिटी डिटरमाइन हो रही है, मतलब फ्यूचर इवेंट ही डिसाइड कर रहा है कि आपका लायबिलिटी होगा कि नहीं होगा। जैसे हमने वारंटी में देखा कि अगर सपोज कीजिए फ़ोन ख़राब हो गया तो वहाँ पे उस कंपनी की लायबिलिटी ऑकर हो गई, मतलब कंपनी की लायबिलिटी अराइज हो गई। बट अगर फ़ोन ख़राब नहीं हुआ बाई चांस एक साल के अंदर तो उस केस में कंपनी की लायबिलिटी नहीं है। तो कंपनी जब कभी भी फ़ोन इशू करती है वारंटी वाली, तो वहाँ पे कंपनी के लिए हमेशा कंटिंजेंट लायबिलिटी खड़ा रहता है कि भाई कल उठ के अगर फ़ोन जो हमने कस्टमर को बेचा है कल उठ के वो ख़राब होता है तो उस केस में मेरी लायबिलिटी ऑकर हो सकती है। तो कंटिंजेंट लायबिलिटी बेसिकली क्या होता है, these are basically not real liabilities and future event can only decide that whether it is a real liability और नॉट। जैसा हमने देखा था वारंटी का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है कि अगर फ़ोन ख़राब हुआ तो आ, आपका लायबिलिटी ऑकर होगा, नहीं तो नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं future event can only decide whether it is a real liability और not. Due to uncertainty they are termed as contingent, मतलब मैं श्योर नहीं हूँ, मतलब फ्यूचर में अगर कोई इवेंट होता है तो उसके वजह से मेरी लायबिलिटी ऑकर हो गई, इसके लिए हम लोग उसको बोलते हैं कंटिंजेंट लायबिलिटी। कंटिंजेंट मतलब बेसिकली these are uncertain, जिसका बेस्ट एग्जांपल हमने देखा वारंटी। वारंटी या तो गारंटी हो गया, आफ्टर सेल सर्विस हो गया, कोई आपका कोर्ट का क्लेम हो गया, कोर्ट केस हो गया, ये सारी चीज़ें क्या होती है, ये बेसिकली आपकी कंटिंजेंट लायबिलिटी होती है जो फ्यूचर इवेंट पे आपका डिसाइड होता है। तो ये हमने समझ लिया कंटिंजेंट लायबिलिटी का मतलब, which are basically not a real liability but basically that are dependent on the future events.
फिर उसके बाद moving on to the next concept जो कि है परचेज एंड सेल्स, जो कि सभी लोगों को हालांकि पता ही होगा परचेज और सेल्स का मतलब, फिर भी हम लोग समझते हैं परचेज का मतलब क्या होता है। परचेज मतलब सिंपल कोई चीज़ खरीदना बिजनेस के लिए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परचेज। परचेज मतलब क्या, परचेज मतलब सिंपल कोई चीज़ खरीदना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परचेस। तो यहाँ पे परचेस का मतलब क्या होता है, जब कभी भी आप बिजनेस के लिए कोई गुड्स खरीदते हो, गुड्स खरीदते हो तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, परचेस। परचेस मतलब the term purchase is used for purchase of goods only. तो परचेस मतलब हालांकि सभी लोगों को पता होगा। और उसी तरीके से सेल्स मतलब क्या, जब कभी भी कोई आप गुड्स बेचते हो, जब कभी भी आप कोई गुड्स बेचते हो, बेचते हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेल्स। सेल्स मतलब गुड्स बेचना, तो उसी को हम लोग बोलते हैं सेल्स। तो यहाँ पे हमने दोनों चीज़ समझी, परचेस का मतलब क्या होता है, सेल्स का मतलब, बहुत ही ईजी टर्म्स है, हालांकि सभी लोगों को पता होगा। फिर moving on to the next concept, profit and loss. Profit and loss सबसे पहला समझते हैं प्रॉफिट क्या होता है। देखिए प्रॉफिट क्या होता है वो समझते हैं। प्रॉफिट मतलब जब कभी भी आपकी इनकम आपके एक्सपेंस से ज़्यादा है, जब कभी भी आपकी इनकम आपके खर्चे से ज़्यादा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रॉफिट। उसी तरीके से जब कभी भी आपका इनकम आपके खर्चे से कम है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लॉस। जैसे मान लीजिए आपने पूरे साल भर में दस हज़ार का गुड्स बेचा, दस हज़ार का आपने सेल्स किया, जबकि आपने जो गुड्स बेचा उसका कॉस्ट कितना था, आपने उसको परचेस कितने में किया था, उसको आपने सपोज परचेस किया था आठ हज़ार में। तो यहाँ पे क्या हो गया, दस हज़ार में से अगर मैं आठ हज़ार कम करूँ तो यहाँ पे दो हज़ार जो बचता है वो मेरा क्या हो जाएगा, प्रॉफिट। तो profit is nothing but it's a difference between income and expense. And uh, जो नेक्स्ट है आपका लॉस। उसी तरीके से अगर सेम एग्जांपल को कंसिडर करूँ, सपोज आपने गुड्स साल भर में दस हज़ार का गुड्स बेचा, सपोज कीजिए उसी गुड्स को आपने परचेस किया था पंद्रह हज़ार में, तो यहाँ पे क्या हो गया, पाँच हज़ार का जो है आपका यहाँ पे लॉस हो गया। पाँच हज़ार का क्या है, ये लॉस है। तो लॉस क्या है, जब कभी भी आपके खर्चे आपके इनकम से ज़्यादा है तो उसको हम लोग बोलेंगे लॉस। तो यहाँ पे हमने समझा प्रॉफिट का मतलब, लॉस का मतलब समझा। और moving on to the next concept जो कि है सॉल्वेंट और इंसॉल्वेंट। तो यहाँ पे दो चीज़ें समझते हैं, सॉल्वेंट और इंसॉल्वेंट का मतलब क्या होता है। देखिए सॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, सॉल्वेंट का मतलब सबसे पहले समझते हैं सॉल्वेंट मतलब क्या होता है। देखिए सॉल्वेंट मतलब वो पर्सन जिसकी असेट्स की वैल्यू उसके लायबिलिटी से ज़्यादा है। सॉल्वेंट बेसिकली उस पर्सन को कहते हैं जिसके असेट्स की वैल्यू उसके लायबिलिटी से ज़्यादा है, या तो आप बोल सकते हो it's a situation where basically the assets are greater than liabilities. तो जहाँ पे असेट की वैल्यू लायबिलिटी से ज़्यादा है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट। सपोज कीजिए एक एग्जांपल है, ये, ये सपोज कीजिए ये पर्सन है, इसकी असेट्स है टोटल दस लाख की, बल्कि उसकी लायबिलिटी है आठ लाख। तो यहाँ पे क्या हो गया, उसकी लायबिलिटी तो कम है बट उसकी असेट्स ज़्यादा है, असेट उसकी ज़्यादा है, लायबिलिटी कम है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट। उसी तरीके से दूसरा है इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, वो उसका रिवर्स हो गया। जब कभी भी किसी पर्सन की लायबिलिटी उसके असेट से ज़्यादा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदी में हम लोग उसे बोलते हैं कंगाल हो जाना।
इंसॉल्वेंट मतलब कंगाल हो जाना। जब कोई बंदा बर्बाद हो जाता है, कंगाल हो जाता है, तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं? इंसॉल्वेंट, क्योंकि उसकी लायबिलिटी उसके असेट से ज़्यादा है। सपोज कीजिए उसकी Assets की वैल्यू 10 लाख थी बट उसकी लायबिलिटी है 15 लाख, तो यहाँ पे क्या हो गया, उसकी Assets तो कम है बट लायबिलिटी ज़्यादा है, तो उसके लिए हम लोग क्या बोलते हैं उसे इंसॉल्वेंट पर्सन, उसको हम लोग बोलेंगे इंसॉल्वेंट पर्सन, या तो उसे हम लोग जनरली बोल सकते हैं कंगाल हो जाना। तो ये हमने देख लिया सॉल्वेंट और इंसॉल्वेंट का मतलब। फिर आगे बढ़ते हैं, नेटवर्थ का मतलब समझते हैं। नेटवर्थ क्या होता है? देखिए बेसिकली नेटवर्थ क्या होता है, बेसिकली नेटवर्थ कुछ नहीं होता है, जो आपका Assets में से आपकी लायबिलिटीज को हम लोग कम कर देंगे तो उसी को हम लोग बोलेंगे नेटवर्थ। नेटवर्थ मतलब क्या, Assets माइनस लायबिलिटी। सपोज कीजिए एक एग्जांपल है, सपोज कीजिए मिस्टर राम है जिसकी असेट की वैल्यू 50 लाख है बल्कि उसकी लायबिलिटी की वैल्यू 40 लाख है, तो यहाँ पे उसकी नेटवर्थ क्या हुई, 50 माइनस फोर्टी, उसकी नेटवर्थ क्या हो गई, उसकी नेटवर्थ हो गई 10 लाख रुपीस। तो नेटवर्थ क्या होता है, नेटवर्थ मतलब Assets माइनस लायबिलिटीज, और जनरली इसे हम लोग Capital भी बोलते हैं, इसे को आप Capital भी बोल सकते हो, काफ़ी जगह हम लोग इसे Capital भी बोलते हैं। तो नेटवर्थ मतलब हमने समझ लिया असेट में से लायबिलिटीज़ को हम कम कर देंगे तो उस केस में हम लोग बोलेंगे, आ, उसको हम लोग बोलेंगे net worth. Moving on to the next concept जो कि है बैड डेब्ट्स। बैड डेब्ट्स समझते हैं, बैड डेब्ट्स क्या होता है। देखिए देखिए बेसिकली बैड डेब्ट्स का मतलब क्या होता है, सपोज कीजिए आपने किसी कस्टमर को Goods बेचा था और सपोज कीजिए आपको उस कस्टमर से दस हज़ार रुपये लेना है। सपोज कीजिए हम एक एग्जांपल लेते हैं, वही सेम एग्जांपल लेते हैं राम और श्याम वाला। राम ने श्याम को Goods बेचा था, दस हज़ार रुपये का Goods बेचा था, ठीक है। तो यहाँ पे राम ने श्याम को क्या बेचा, दस हज़ार का Goods बेचा, लेकिन इसने जो Goods बेचा इसको क्रेडिट पे बेचा, उधार पे बेचा, क्योंकि श्याम ने बोला मैं तुझे पैसे तीस दिन बाद दूंगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, Shyam is liable to pay Ram ten thousand rupees, Shyam को राम को दस हज़ार रुपये देना है, और कब देना है, तीस दिन बाद देना है, तीस दिन बाद देना है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम लोग समझते हैं बैड डेब्ट्स मतलब क्या होता है। सपोज कीजिए श्याम जो पर्सन है, सपोज कीजिए कल उठ के श्याम ये पर्सन कंगाल हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया, तो इसके पास पैसे नहीं रहेंगे ताकि वो राम को वो जो पैसे चुकाने हैं वो उसे पैसे चुका सके। तो यहाँ पे क्या हो गया, अगर सपोज श्याम इंसॉल्वेंट हो गया, श्याम क्या हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया, मतलब कंगाल हो गया, तो उस केस में क्या होगा, राम को जो पैसे मिलने वाले थे श्याम से दस हज़ार रुपये जो मिलने वाले थे वो तो अभी डूब गए क्योंकि उसको पैसे नहीं मिलेंगे। तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, बैड डेब्ट्स। तो ये जो दस हज़ार रुपये मिलने वाले थे ये हो जाएंगे बैड डेब्ट्स। बैड डेब्ट्स मतलब नुकसान हो जाना, नुकसान हो जाना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बैड डेब्ट्स। देखिए इसका मतलब समझते हैं, बैड डेब्ट्स, इसको बैड डेब्ट्स क्यों बोलते हैं। देखिए डेब्ट्स का मतलब क्या होता है, जैसे हमने देखा था Debtor का मतलब क्या है, जिससे हमको पैसा लेना है, तो ये हो गया डेप्ट। डेप्ट मतलब जिससे आपको पैसा लेना है, डेप्ट मतलब जहां पे आपको पैसा मिलने वाला है, वो हो गया बैड, वो हो गया खराब, मतलब वो अभी आपको नहीं मिलने वाला है, तो उसका मतलब क्या हो गया, नुकसान हो गया उसी, इसलिए हम लोग उसको क्या बोलते हैं, बैड डेब्ट्स। जो पैसा आपको मिलने वाला था वो अभी आपको नहीं मिल रहा है, या तो जो पैसा आपका डूब गया उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बैड डेब्ट्स।
Bad debts मतलब amount which can not be recovered from the debtor, मतलब जो पैसा अभी आपको नहीं मिलने वाला है वो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, Bad debts. जैसे हमारे केस में दस हज़ार रुपया राम को मिलने वाला था, अब ये दस हज़ार रुपया क्या लगता है आपको राम को मिलेगा? नहीं, क्योंकि श्याम बन, श्याम इंसॉल्वेंट हो गया, श्याम कंगाल हो गया, तो ये क्या हो गया, दस हज़ार रुपया राम का पूरा नुकसान हो गया, इसको हम लोग बोलेंगे Bad debts. तो यह हमने देखा Bad debts का मतलब। Moving on to the next concept, next concept है आपका गुडविल। गुडविल का मतलब क्या होता है? देखिए गुडविल का मतलब सिंपल मीनिंग ये होता है गुडविल का, goodwill is nothing but reputation of the business. जो भी आपके बिजनेस की रेपुटेशन है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, goodwill. Goodwill is nothing but reputation of the business. जैसे एग्जांपल के लिए आपने देखा होगा कि जो बड़ी-बड़ी बिजनेस होती है, जैसे आपकी टाटा हो गई, रिलायंस हो गई, अदानी हो गई, इन्फोसिस हो गया, ये सारे बड़े-बड़े जायंट कंपनीज है, इनकी मार्केट में एक अलग रेपुटेशन है। तो हम क्या बोलेंगे, ये सारी कंपनीज की मार्केट में एक अलग गुडविल है। तो गुडविल का मतलब क्या होता है, गुडविल इज नथिंग बट जो आपकी बिजनेस की रेपुटेशन है, जो आपकी बिजनेस की सालों साल की जो मेहनत है, रेपुटेशन है मार्केट में, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, गुडविल। तो ये हमने देख लिया गुडविल का मतलब। अ, फिर आ जाता है हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो कि है Accounting Year. Accounting Year का मतलब समझते हैं। देखिए जिस तरीके से आपका कैलेंडर ईयर होता है, जैसे कैलेंडर ईयर आपका कभी स्टार्ट होता है, फर्स्ट जैन को आपका जनरली कैलेंडर ईयर स्टार्ट होता है, फर्स्ट जैन को आपका कैलेंडर ईयर स्टार्ट होता है और खत्म होता है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। तो उसी तरीके से ये आपका कैलेंडर ईयर हो गया। उसी तरीके से जो हमारा ACCOUNTS में जो हमारा कैलेंडर ईयर स्टार्ट होता है वो होता है बेसिकली फर्स्ट अप्रैल से। तो ACCOUNTS में जो हमारा जो ईयर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Accounting Year, या तो उसे हम लोग बोलते हैं Financial Year, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, Financial Year भी बोलते हैं। तो और जनरली जो हमारा ACCOUNTS में आपका जो ईयर स्टार्ट होता है वो हमेशा फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होता है और हमेशा एंड होता है थर्टी फर्स्ट मार्च पे। तो यहाँ पे आपको अभी हमेशा ध्यान देना है कि अभी आपका जो Accounting Year है वो हमेशा फर्स्ट अप्रैल होगा और आपका थर्टी फर्स्ट मार्च आपका, आपका ईयर एंड होगा। तो Accounting Year क्या है, it's a period of twelve months for which accounts are maintain. It's start from first April and ends on thirty first March. तो ये आपका Accounting Year जिसे हम लोग Financial Year भी बोलते हैं, जो आपका फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होकर थर्टी फर्स्ट मार्च को खत्म होता है। तो ये हमने कुछ, अ, टर्मिनोलॉजीज देख लिए थे ACCOUNTS के, अलग-अलग टर्म्स देख लिए कि अलग-अलग क्या टर्म्स होते हैं, उसके हमने मीनिंग देखी, उससे हमने डिटेल में समझने की कोशिश की हर एक चीज़ों को। फिर हम लोग एक छोटा सा कॉन्सेप्ट देख लेते हैं लास्ट में, methods of accounting, methods of accounting system. तो ये बेसिकली क्या होता है methods of accounting. देखिए जैसा हमने देखा था कि ACCOUNTS में हम लोग क्या करते हैं, ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं, बुक कीपिंग में हम लोग क्या करते हैं, ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। तो जनरली रिकॉर्ड करने का कोई तरीका होता है, हर चीज़ का कोई तरीका होता है। तो उसी तरीके से ACCOUNTS में भी, अ, जो भी ट्रांजैक्शन डे टू डे करते हैं हम लोग उसे ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने का एक तरीका होता है, मेथड होता है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, methods of accounting system.
और जनरली आपका जो मेथड है वो जनरली तीन किस्म के मेथड्स होते हैं। सबसे पहला होता है कैश बेसिस, दूसरा होता है अक्रूअल बेसिस, तीसरा होता है एक तो मिक्स या तो हाइब्रिड बेसिस। तो हम लोग तीनों चीज़ों को समझते हैं डिटेल में। सबसे पहला होता है कैश बेसिस। तो सबसे पहला समझते हैं कैश बेसिस में क्या होता है। देखिए कैश बेसिस में क्या होता है, कैश बेसिस में आप बिजनेस में जो Transaction है उसको तभी रिकॉर्ड करते हो जब भी आपको पैसा मिलता है, जब भी आपको कैश आता है। जब कभी भी आपके बिजनेस में कैश आता है या तो कैश जाता है तभी ही हम लोग उस Transaction को रिकॉर्ड करते हैं। या तो आप बोल सकते हो आप बिजनेस में इनकम तभी रिकॉर्ड करते हो जब भी आपको पैसा मिलता है, when you receive the money, receive money. और आप एक्सपेंसेस कब रिकॉर्ड करते हो, जब आप पे करते हो मनी। तो यहाँ पे कैश बेसिस में क्या होता है, जब भी कैश आप दे रहे हो या तो कैश आपको आ रहा है तभी ही Transaction को रिकॉर्ड करोगे, उसके अलावा आप Transaction को रिकॉर्ड नहीं करोगे। इसके लिए हम लोग इसका नाम है कैश बेसिस, जहां पे कैश का मूवमेंट हो रहा है उसी टाइम पे हम Transaction को रिकॉर्ड करेंगे। जहां पे हमने देखा तो इनकम तभी हम रिकॉर्ड करेंगे जब हमको पैसा आ रहा है, और एक्सपेंस मतलब खर्चा तभी रिकॉर्ड करेंगे जब हमको हमारे पास से पैसा जा रहा है। फिर बात करते हैं हमारा नेक्स्ट मेथड जो कि है अक्रूअल बेसिस, जिसे हम लोग मर्केंटाइल बेसिस भी बोलते हैं। और जनरली प्रैक्टिकल लाइफ में सबसे ज़्यादा ये ही फॉलो होता है अक्रूअल बेसिस। ये दोनों मेथड फॉलो नहीं होते। लास्ट वाला तो बेसिकली ये लीस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब ये प्रैक्टिकल लाइफ में फॉलो होता ही नहीं है। तो अक्रूअल बेसिस में क्या होता है वो समझते हैं। देखिए कैश बेसिस में हमने समझा कि जब भी बिजनेस में हमारे पास कैश आता है या तो कैश आता है तभी हम Transaction को रिकॉर्ड करते हैं। वेर एज अक्रूअल में क्या होता है, जब भी आप Transaction ऑकर करते हो तभी ही उस Transaction को आप रिकॉर्ड करते हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे आपने किसी कस्टमर को Goods बेचा, ठीक है, लेकिन आपने उसको Goods क्रेडिट में बेचा, उधार में बेचा, मतलब तब आपको तुरंत पैसे नहीं मिले, बट क्या आप उस Transaction को इग्नोर करोगे? नहीं, आप उस Transaction को तभी रिकॉर्ड करोगे। भले आपके पास पैसा आया नहीं है, आपके पास पैसा बाद में आएगा, लेकिन आप अपने बुक्स में रिकॉर्ड कर दोगे कि मैंने इस सो एंड सो पर्सन को माल बेचा है और मुझे इस सो एंड सो पर्सन से इतना पैसा लेना है। तो जनरली अक्रूअल में क्या होता है, अक्रूअल में जो आपका इनकम है वो कभी रिकॉर्ड करते हैं when the income is earned, जब भी आप अर्न करते हो। जैसे मैंने आपको बताया जब भी आपने Goods क्रेडिट में बेच दिया, तो जब भी आपने बेच दिया तभी आपको पता है हाँ कि ये पैसा मुझे मिलने वाला है, ये मेरी इनकम हो गई, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, अक्रूअल, मतलब आपने इनकम अर्न कर दिया है। उसी तरीके से सेम कॉन्सेप्ट एक्सपेंसेस के लिए भी फॉलो हो जाता है। एक्सपेंसेस के लिए क्या होता है, भले आपने पेमेंट नहीं किया, सपोज कीजिए आपने कोई Goods आज परचेस किया बट क्रेडिट में परचेस किया, उधार में परचेस किया, आपके पास से पैसा तो नहीं गया, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग Transaction को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। अक्रूअल में जब भी आपने खर्चा इनकर कर दिया, मतलब आपने खर्चा तो कर दिया, तो उस टाइम पे ही हम लोग उस Transaction को रिकॉर्ड कर देंगे। मतलब एक्सपेंसेस कब रिकॉर्ड, एक्सपेंसेस कब रिकॉर्ड करेंगे, जब एक्सपेंसेस को हम लोग इनकर कर देते हैं, जब हम लोग एक्सपेंसेस को इनकर करते हैं। तो ये जनरली दो डिफरेंस होते हैं। सबसे पहले कैश में क्या होता है, जब भी आपको पैसा आता है या जाता है तभी आप रिकॉर्ड करते हो, वेर एज अक्रूअल में क्या होता है, जब भी आप इनकम को अर्न करते हो या तो एक्सपेंस को इनकर करते हो उसी टाइम पे आप Transaction को रिकॉर्ड करते हो, इररिस्पेक्टिव आपका, आपको पैसा आए या ना आए। तो ये अक्रूअल में जनरली फॉलो होता है।
फिर उसके बाद आपका थर्ड कॉन्सेप्ट है जो कि आपका मिक्स या हाइब्रिड। ये जनरली मिक्स या हाइब्रिड में क्या होता है, ये दोनों कैश और अक्रूअल दोनों को मिक्स करके जनरली हम लोग फॉलो करते हैं, और ये जनरली प्रैक्टिकल लाइफ में इतना फॉलो नहीं होता है, तो इसको आप ज़्यादातर इग्नोर ही मार सकते हो। फिर भी अगर मैं आपको बताने के लिए बता दूं तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हम लोग इनकम को कब रिकॉर्ड करते हैं, इनकम को जब भी हमको पैसा मिलता है, व्हेन वी रिसीव मनी, तभी रिकॉर्ड करते हो। और एक्सपेंसेस को कब रिकॉर्ड करते हैं, एक्सपेंसेस को जब हम लोग इनकर करते हैं। मतलब यहाँ से एक कॉन्सेप्ट उन्होंने उठाया और यहाँ से एक कॉन्सेप्ट उठाया, तो ये दोनों को मिक्स करके ये आपका मिक्स या हाइब्रिड कॉन्सेप्ट बन जाता है। और ये जनरली प्रैक्टिकल लाइफ में तो कहीं पे फॉलो नहीं होता है, जस्ट आपके खाली बुक्स में दिया गया होता है। तो ये हमने देख लिया मेथड्स ऑफ अकाउंटिंग सिस्टम, किन किन मेथड्स होते हैं, कौन कौन से मेथड्स होते हैं आपके अकाउंटिंग सिस्टम में। तो ये जनरली हमने सारी चीज़ें कवर कर ली। तो अभी हम लोग फिलहाल आ जाते हैं हमारे टेक्स्ट बुक पे, एक बार टेक्स्ट बुक में एक बार हम लोग आ जाते हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट चैप्टर जो कि था introduction to book keeping and accountancy. इसमें हमने सारी चीज़ें कवर कर ली। जैसे हमने यहाँ पे बुक कीपिंग का मतलब देख लिया, यहाँ पे हमने बुक कीपिंग का मतलब देख लिया, बुक कीपिंग का ऑब्जेक्टिव्स भी हमने देख लिया कि क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं बुक कीपिंग के। उसके बाद हमने डिफरेंसेस देख लिया कि भाई डिफरेंसेस क्या होते हैं, बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी में क्या क्या डिफरेंस होते हैं, वो सारी चीज़ें हमने देख ली। फिर उसके बाद हमने मेथड्स देख लिया लास्ट में कि कौन कौन से मेथड्स होते हैं अकाउंटिंग के। फिर उसके बाद हमने जो अकाउंट्स के बेसिक टर्मिनोलॉजीज है वो सारी चीज़ें हर एक अलग अलग Accounting Terms है वो सारे डिटेल्स में समझा। तो ये सारी चीज़ें हमने कवर कर ली है। तो ये सारी चीज़ें हमने कवर कर ली है। फिर उसके बाद यहाँ पे आ, कुछ यहाँ पे अलग दूसरे भी और छोटे छोटे टॉपिक्स दिए हैं, इतने रेलेवेंस नहीं है। अगर आपको चाहिए मैं ये सारे कॉन्सेप्ट कवर करूँ तो आप कमेंट करके बता सकते हो, इतना इंपॉर्टेंस नहीं है तो इट्स वेरी लेस इंपॉर्टेंट, तो इसके लिए मैंने इसको कवर नहीं किया। फिर उसके बाद moving on to the last एक कॉन्सेप्ट है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और आईएफआरएस। तो ये भी इतना इंपॉर्टेंस नहीं है। बेसिकली क्या होता है accounting standard and IFRS क्या होता है, ये बेसिकली एक स्टैंडर्ड होता है जो बेसिकली आपको बताता है कि कैसे आपको पूरा अकाउंटिंग करना है, कैसे आपको सारे ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना है। तो ये बेसिकली आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। और ये जनरली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन फ्रेम करता है, ये बेसिकली डिजाइन होता है by the Institute of Chartered Accountants of India, ICAI, एक अकाउंटिंग गवर्निंग बॉडी है, वो बेसिकली इसको गवर्न करती है। ICAI कौन है यहाँ पे, ICAI। तो ये बेसिकली आपका अकाउंटिंग बॉडी है। उसी तरीके से एक IFRS करके कॉन्सेप्ट होता है। IFRS बेसिकली क्या होता है, ये बेसिकली इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है जो बेसिकली हम लोग अकाउंटिंग के लिए फॉलो करते हैं। तो इतना वैसे भी रेलेवेंस नहीं है आपके सिलेबस में, तो इस ये चीज़ को भी हम लोग इग्नोर कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने ऑलमोस्ट कवर कर ली आपके चैप्टर नंबर वन में। तो ये था बेसिकली हमारा आज का लेक्चर, जिसमें हमने बेसिकली आपका फर्स्ट चैप्टर जो कि बुक कीपिंग का फर्स्ट चैप्टर था, जिसमें हमने बुक कीपिंग का मतलब समझा, ACCOUNTANCY का मतलब समझा, ACCOUNTS में जो अलग-अलग टर्मिनोलॉजीज है, अलग-अलग टर्म्स है, वो सारी चीज़ों को डिटेल में समझा। तो होप सो आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। और जी हाँ, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। और ये जो मैंने आपको यहाँ पे स्क्रीन पे जो नोट्स दिखाया है, ये आपको मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, ताकि आप वहाँ से जाके अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये था हमारा आज का Lecture. Thanks for watching.